Hello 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 hello, आवाज आ रही है भैया? आवाज आ रही है? आवाज आ रही है आप सभी को? कोई लेट ओपी नहीं है, कोई लेट ओपी नहीं है। आ चुके हैं आप सभी के पास, आप सभी के पास आ चुके हैं। पहचाने कि नहीं? का है पहचाने? अभी आए थे थोड़ी देर पहले आपसे मिलने। हाँ विनोद पहचाने? विनोद पहचान लिए हो ना हमको? अभी आए थे थोड़ी देर पहले आपके पास, एक बार फिर से आ चुके हैं। अब क्यों आए हैं ये तो आपको पता ही होगा, बातचीत मुलाकात करने आए हैं भैया। अब आपकी जीवन में कक्षा दसवीं में, मुझे नहीं लगता कक्षा दसवीं की जो फिजिक्स है वो आप लोग अब मतलब पढ़ोगे, कंपटीशन के लिए पढ़ोगे, पर बोर्ड एग्जाम की तैयारी के लिए तो नहीं पढ़ने वाले हो। तो भैया बोर्ड एग्जाम की तैयारी के लिए आखिरी बार कक्षा दसवीं का फिजिक्स पढ़ रहे हो तो थोड़ा सा और सही, इतना जोर शोर लगाए हो तो थोड़ा सा और सही, तो शुरुआत करेंगे। तो भैया आ जाइए। जानते हो का है विनोद? विनोद भाई जानते हैं कि नहीं आप हमको? नहीं जानते तो चलिए बता देते हैं। नाम है आलोक चौबे और कहां पर हैं अभी हम लोग? अभी हम लोग हैं physics wallah Foundation चैनल पर। अभी थोड़ी देर पहले आए थे, आपको कुछ पढ़ाए थे, समझाए थे, आपको थोड़ा बहुत समझ में आया भी था। अब फिर से आ गए हैं। क्या नाम है भाई चैप्टर का, हम देख लें। चैप्टर का नाम है magnetic effect of electric current कह रहा है चैप्टर। तो magnetic effect of electric current जो चैप्टर है, इस चैप्टर को हम पढ़ने वाले हैं, हम कहें तो समझने वाले हैं, निपटाने वाले हैं। और इसके बाद दसवीं क्लास के बोर्ड एग्जाम के लिए हम कभी भी जीवन में इस चैप्टर को नहीं पढ़ेंगे। बोर्ड एग्जाम, दसवीं क्लास के बोर्ड एग्जाम के लिए हम इस चैप्टर को जीवन में कभी नहीं पढ़ेंगे, यानी ये मौका जो है वापस लौट के नहीं आएगा। तो इसको जी लो, जितना समय है जी लो भाई, इसको एंजॉय करो, इस मोमेंट को एंजॉय करो, ताकि एक वक्त आएगा और कहोगे कि भैया क्या तो दिन हुआ करते थे, बारह बजे बैठने थे पढ़ते हैं, बारह बजे बैठने पड़ते थे, बैठते थे पढ़ने के लिए, और रात को बारह बज जाते थे, सांस लेने की फुर्सत नहीं थी, ना पानी पीते थे ना कुछ करते थे, सब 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 ठीक है। अच्छा कर क्यों रहे हो, क्यों कर रहे हो? अगर मैं कहूं कि आप लोग ये क्यों कर रहे हो, अगर दो लाइनों में कहना चाहूं क्यों कर रहे हो, तो चलिए बताता हूं। आंखों में मंजिल थी, आंखों में मंजिल थी, गिरे और संभलते रहे। आंखों में मंजिल थी, गिरे और संभलते रहे। आंधियों में क्या दम था, चिराग तूफानों में भी जलते रहे। तो भैया आंखों में कुछ सपने हैं, उन सपनों को लेके आगे बढ़े हैं जिनको पूरा करना है। पूरा करने के लिए आपको हर मोड़ पे, हर मुकाम पे कोई ना कोई मिलेगा जो अपना हाथ बढ़ाएगा आपकी तरफ, आपको एक कदम आगे खींचने के लिए। हम भी आपकी तरफ वही एक हाथ बढ़ा रहे हैं, आप भी अपना हाथ बढ़ाइए और हमारे साथ जुड़िए। हम आपको आपकी मंजिल की तरफ एक कदम आगे खींच के लेके जा रहे हैं। तो चलिए भैया, हमारा हाथ आपकी तरफ है, अब आप लोग भी अपना हाथ बढ़ा दीजिए। और ये हाथ बढ़ाएंगे आप तो आप ये भी कहेंगे, ये भी कहेंगे क्या, प्रॉमिस करेंगे अपने आप से, अपने आप से आप लोग प्रॉमिस करेंगे कि हम लोग एग्जाम में अपना बेस्ट दे के आने वाले हैं, हंड्रेड परसेंट दे के आने वाले हैं। उसके बाद कोई फर्क नहीं पड़ता है, कोई फर्क नहीं पड़ता है क्या होगा, हमने अपना हंड्रेड परसेंट दे दिया, बेस्ट हो गया, बात खत्म। क्लियर है, समझ में आ गया?
समझ में आ गया? चलिए स्टार्ट करते हैं magnetic effect of electric current एक एक छोटे से सवाल से, एक छोटे से सवाल से। और सवाल यह है कि वो कौन सी चीज है जो आप किसी को देते तो हो पर वो चीज आपके पास भी होती है। वो कौन सी चीज है जो आप किसी को देते हो पर देने के बाद भी वो चीज आपके पास ही होती है। हाँ, फटाफट एकदम फास्ट करेंगे, है ना, फटाफट करेंगे। सवाल यह है कि वो कौन सी चीज है जो आप किसी को दे देते हो उसके बाद भी वो चीज आपके पास ही रहती है। ज्ञान नहीं, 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 चिट भैया, चिट दे दिया तुम्हारे पास कहां रहा? तो भैया आंसर है प्रॉमिस, वादा। वादा अगर मैंने किसी को दिया है तो वो वादा मैंने सामने वाले को दे दिया, पर वो मेरे पास ही है कि मुझे उसके वादे को निभाना है। तो आज मैं आप लोगों से एक प्रॉमिस चाहूंगा, अगर आप लोग चाहें तो, देना चाहें तो, बाउंडेड नहीं है, बाउंडेड नहीं है, यानी बाउंडेशंस नहीं है, मैंडेटरी नहीं है, आपकी विश पर है। तो भैया एक वादा, एक प्रॉमिस करना चाहोगे, एक प्रॉमिस करना चाहोगे, अगर इंटरेस्टेड हो तो ही बोलना, अगर नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है। शुरू करेंगे अभी, ज्यादा समय नहीं लेंगे। आपका आ, समय हो रहा है नौ बज के सात मिनट, आपको बारह बजे सुला देंगे हम कि भैया सो जाइए, ठीक है। अगला दिन आपको नहीं दिखाएंगे। प्रॉमिस आप लोग कर रहे हैं, प्रॉमिस बस आपसे ये चाहिए कि एग्जाम में बेस्ट देना है, एग्जाम में आपको अपना बेस्ट देना है। अब फिर जा रहे हैं आप लोग अलग अलग रास्ते मुड़ जाएंगे, कोई इस, इस रास्ते चला जाएगा, कोई इस रास्ते, कोई इस रास्ते, तो फिर कहीं ना कहीं आप लोगों से मुलाकात तो होगी ही। पर हो सकता है कि किसी से कभी मुलाकात ना हो, किसी से कुछ सालों बाद हो। तो वही है कि अगर कुछ सालों बाद भी आप लोगों से मुलाकात होती है, कहीं पर टकरा जाते हैं किसी रास्ते पर, तो बस यही चाहते हैं कि चाहे जो बनो, इंजीनियर बनो, डॉक्टर बनो, आर्मी ऑफिसर बनो, चार्टेड अकाउंटेंट बनो, जो बनो, एक अच्छा इंसान जरूर बनना, एक अच्छा इंसान जरूर बनना, ताकि आपको देख के, आपको देख के आपके घर वालों को प्राउड हो, ठीक है। चलिए, बहुत हो गया ज्ञान की बात। गूगल पे वैसे मिल जाएगा ये, हमने भी वहीं से लिया था, हमने भी वहीं गूगल से लिया था, आपको भी ये मिल जाएगा। गूगल पे आप लोग ढूंढेंगे तो बहुत सिंपल है, आसान है। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, सवाल करते हैं सॉल्व, ठीक है। गूगल पे मिल जाएगा जो हमने अभी बोला है, तो ठीक है, उस चीज को ध्यान रखना। कह रहा है identify the poles of a magnet in the figure. Numbering कर देते हैं, नंबरिंग कर देते हैं, नंबर वन, नंबर टू। आपको इस मैग्नेट के पोल्स को आइडेंटिफाई करना है। कैसे आइडेंटिफाई करोगे? चलो फटाफट फटाफट बताइए जरा, ठीक है, है ना। अरे यार अब इमोशनल तो हो रहे हैं ना, क्या करें अब हम भी, अब आप लोगों को थोड़ी कह पाएंगे, अब फिर थोड़ी डांट पाएंगे, तो फिर थोड़ी प्यार कर पाएंगे कि अरे यार पढ़ाई करो यार, क्या मस्ती मस्ती कर रहे हो, अब नहीं मिलेगा मौका। तो थोड़ा दिल तो भारी हो रहा है, आंखें भी नम हो रही हैं, पर रो नहीं सकते हैं, डिहाइड्रेशन हो जाएगा, गर्मी का मौसम चल रहा है। तो नंबर वन, ये कौन सा पोल है? First north second south, first north second south. ये गड़बड़ लग रही है, गड़बड़ लग रही है, पेपर लीक हो गया लग रहा है, ये चीटिंग कर रहे हैं ये लोग। हाँ हाँ भाई सब तो सही कह रहे हैं।
पहला वाला नॉर्थ है, दूसरा वाला साउथ है। अगर इसके पीछे का रीजन पूछे तो बता पाओगे? रीजन भी बता दोगे मेरे हिसाब से, क्योंकि हमने पढ़ा है, आपने पढ़ा है, आपने पढ़ा है कि मैग्नेट के जिस एंड से मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बाहर की तरफ निकलती हैं वो नॉर्थ पोल कहलाता है। यहां से बाहर की तरफ निकल रही है नॉर्थ पोल, यहां पर अंदर की तरफ जा रही है तो ये साउथ पोल हो जाएगा। ये बस एक सिंपल सा फंडा था और इससे आप लोग आराम से लगा लोगे। बिल्कुल सही सवाल है, एकदम फटाफट करेंगे, समय का एकदम वेस्टेज नहीं करेंगे, बहुत समय कीमती है। कह रहा है what does the crowding of a magnetic field line indicates. 10 11 12 बोल रहा है मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की क्राउडिंग क्या इंडिकेट करती है। आंसर आ जाना चाहिए, आंसर अभी तक आ जाना चाहिए फटाफट। चलिए भैया फटाफट आंसर कौन लेके आ रहा है? विनोद, आंसर आया कि नहीं? क्यों भाई विनोद, आंसर आया कि नहीं आया? यहां पर देखो ये नॉर्थ पोल है, ये साउथ पोल है, तो जो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन होगी वो ये होगी। अब देखो पोल्स पर क्या है, मैग्नेटिक फील्ड्स क्या है, क्राउडेड हैं। तो ये क्राउडेड मैग्नेटिक फील्ड्स क्या रिप्रेजेंट कर रही हैं? जो क्राउडेड मैग्नेटिक फील्ड्स हैं क्या रिप्रेजेंट कर रही हैं? Strength of a magnetic field. तो क्राउडेड मैग्नेटिक फील्ड रिप्रेजेंट करती हैं स्ट्रेंथ। तो जितना ज्यादा, जितना ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड्स क्राउडेड होंगे किसी भी जगह पर, वहां पर जो स्ट्रेंथ है मैग्नेटिक फील्ड की भैया वो ज्यादा होगी। बहुत सिंपल, साधारण, एकदम सरल सवाल है, कर लिया है। आगे बढ़ते हैं। देखो, <clears throat> crowding of magnetic field lines indicates that magnetic field in that region is strong, यानी उस पर्टिकुलर रीजन में जो मैग्नेटिक फील्ड है वो बहुत ही ज्यादा स्ट्रांग है। बहुत सिंपल सवाल था। अच्छा, ये बोल रहा है 7 9 14, 7 9 14 में बोल रहा है कि भैया what is mean by the magnetic field. तो इसको एक समझते हैं छोटे से एग्जांपल से। ये देखो, ये एक मैग्नेट है जिसका ये पोल है नॉर्थ एंड साउथ। अब क्या होगा, इस मैग्नेट के आसपास एक रीजन होगा, एक एरिया होगा, एक फील्ड होगा। जैसे आप लोग भी अपने मोहल्ले में रहते हैं तो आपके मोहल्ले में कहते हैं ना कि आपसे बड़ा क्रिकेटर कौन पैदा नहीं हुआ है, आपके मोहल्ले में आप ही सबसे बड़े क्रिकेटर हैं। यानी आप लोग उस एरिया के, उस रीजन के, उस फील्ड के क्या हैं, बादशाह हैं। आप लोग बादशाह हैं, वहां पर किसी और की नहीं चलती है, किसी और की नहीं चलती है। यानी वहां पर कोई दूसरा आएगा तो आपसे हार कर ही जाएगा। उसी प्रकार से किसी भी मैग्नेट के आसपास एक बाउंड्री बन जाती है, एक रीजन बन जाता है, जहां पर अगर हम किसी दूसरे मैग्नेट को, हम किसी दूसरे मैग्नेट को, किसी आयरन के टुकड़े को अगर हम लेके आए तो इस मैग्नेट की वजह से उस दूसरे मैग्नेट पर एक फोर्स अप्लाई किया जाएगा। इसका मतलब ये जो मैग्नेट है जब इस रीजन में एंटर करेगा तो ये एक फोर्स एक्सपीरियंस करेगा due to the presence of this magnet. तो ये रीजन जहां पर किसी दूसरे मैग्नेट को लेके आने पर उस दूसरे मैग्नेट पर फोर्स लगता है, वो कहलाता है इस मैग्नेट का मैग्नेटिक फील्ड, वो कहलाता है इस मैग्नेट का मैग्नेटिक फील्ड। क्लियर करते जाइएगा, क्लियर करते जाइएगा। किसी भी मैग्नेट के आसपास का वो area, the region around the, the region around the, हाँ, the space around the area around the magnet where other magnet experience the force. बिल्कुल सही जवाब है, बिल्कुल सही जवाब है। तो ये हो जाता है आपका मैग्नेटिक फील्ड। प्रॉपर जो डेफिनेशन है जो कि आपको कहां पर लिखना है, अपने बोर्ड के एग्जाम में लिखना है, क्या है? The space around a magnet और a current carrying conductor within which it influence its its influence can be felt by a magnetic substance like iron is called a magnetic field. बिल्कुल सब लोग सही जवाब दे रहे हैं, सब लोग पढ़ के आए हैं, लगता है सभी लोगों ने पेपर बनाया है, आप लोगों ने मिलजुल के तो नहीं बनाया आपस में, क्यों भाई? आप लोगों ने ही मिलजुल के आपस में पेपर तो नहीं बनाया है जो इतना तेज तेज आंसर दे रहे हो। ठीक है, चलो भैया आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पर, समय कम है। Define a magnetic field lines. Magnetic field lines क्या होती हैं? मैग्नेटिक फील्ड लाइंस क्या होती हैं? आप बायोलॉजी पढ़ा देंगे, अभी थोड़ी देर बाद पढ़ा देंगे बायोलॉजी, आप लोग कहेंगे तो। वैसे आप लोग देखा कीजिए कम्युनिटी पोस्ट, बायोलॉजी का मैराथन कल है, कल आपको बायोलॉजी पढ़ाया जाएगा पूरा कंप्लीट। यहां पर बताओ मैग्नेटिक फील्ड लाइंस क्या होती है? आंसर नहीं आया अभी तक, आंसर नहीं आया, मैग्नेटिक फील्ड लाइन नहीं आई। आ, आपकी वीडियो देखी, हाँ अभी हम भी दिखाई दे रहे होंगे आपको शायद, है ना। आपको the space magnetic field lines क्या होती हैं? Magnetic field lines imaginary curve होती हैं, इमेजिनरी कर्व होती हैं, वो किसी मैग्नेट के या किसी करंट कैरिंग कंडक्टर के अराउंड जो मैग्नेटिक फील्ड होता है उसको रिप्रेजेंट करती हैं, यानी एक स्पेशल काइंड का पैटर्न बनाती हैं जो कि रिप्रेजेंट करता है मैग्नेटिक फील्ड को। और अगर हम उस मैग्नेटिक लाइन पर किसी भी पॉइंट पर एक टेंजेंट ड्रॉ करते हैं तो वो टेंजेंट उस पर्टिकुलर पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन बताता है। क्या बोल दिए सर, इतना बड़बड़ बड़बड़, थोड़ा समझाइए। देखो ये एक वायर है, इसमें करंट फ्लो हो रहा है, इसमें करंट फ्लो हो रहा है, कितना करंट फ्लो हो रहा है? आई। तो आप लोगों ने पढ़ा है, आप लोगों ने पढ़ा है कि इसके अराउंड जो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन, जो मैग्नेटिक लाइन होगी वो कैसा होगा, ये ऐसा होगा। ठीक है, अब क्या हो रहा है, मैग्नेटिक फील्ड लाइन की हेल्प से क्या चाहता हूं, मैं चाहता हूं कि भैया इस पर्टिकुलर पॉइंट पर मुझे मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन चाहिए, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, इस पर्टिकुलर पॉइंट पर मैं एक टेंजेंट ड्रॉ कर दूंगा।
इस पर्टिकुलर पॉइंट पे मैं एक टेंजेंट ड्रॉ कर दूंगा और वो टेंजेंट क्या शो करेगा, इस पर्टिकुलर पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन को शो करेगा, है ना। तो मैग्नेटिक फील्ड के किसी भी पॉइंट पर आपको मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन जानना है तो वहां पर एक टेंजेंट ड्रॉ कर दीजिए। देखो क्या कह रहा है, it is a curve around a magnet or a current carrying a straight conductor such that the tangent at any point on the curve gives the direction of magnetic field at that point. अब इतनी तेजी से आगे इसलिए बढ़ रहे हैं क्योंकि सिंपल है, सारी चीजें आप लोगों ने पढ़ रखी हैं। वेयर do you teach, हम कहां टीच कर रहे हैं भैया? Physics Wallah Foundation चैनल पर हैं भाई। कैसे सवाल करते हो? How is the strength of magnetic field around a wire related to the strength of the electric current flowing in the wire? फटाफट फटाफट आंसर आने चाहिए, देरी नहीं चाहिए, देरी नहीं चाहिए, आंसर चाहिए, देरी नहीं चाहिए, आंसर चाहिए, फटाफट बताओ। ये एक वायर है जिसमें करंट फ्लो हो रहा है, ये एक वायर है जिसमें करंट फ्लो हो रहा है, करंट फ्लो हो रहा है, तो इस वायर के कारण क्या होगा? विनोद आंसर नहीं आया है, विनोद आंसर नहीं आया है, जल्दी से बताइए आंसर क्या होगा। ये एक करंट कैरिंग वायर है जिसमें करंट फ्लो हो रहा है, तो इस करंट कैरिंग वायर से आर डिस्टेंस पर एक पॉइंट है यहां पर ए। अब इस ए पॉइंट पर जो मैग्नेटिक फील्ड का स्ट्रेंथ होगा, जो मैग्नेटिक फील्ड का स्ट्रेंथ होगा वो कैसे डिपेंड करेगा? तो भैया मैग्नेटिक फील्ड का स्ट्रेंथ जो है वो डायरेक्टली डिपेंड करता है करंट की वैल्यू पर। यानी अगर हम करंट की वैल्यू बढ़ाएं, हम अगर करंट की वैल्यू बढ़ाएं तो मैग्नेटिक फील्ड का जो स्ट्रेंथ है वो बढ़ जाता है। और दूसरा जो मैग्नेटिक फील्ड का स्ट्रेंथ है वो उस वायर से जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है उस पर कैसे डिपेंड करता है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल। यानी अगर हम उस वायर से दूर जाते जाएं तो मैग्नेटिक फील्ड का जो स्ट्रेंथ है वो घट जाएगा, घट जाएगा। अगर हम इन दोनों को मिला दें तो जो मैग्नेटिक फील्ड का स्ट्रेंथ है उसका फॉर्मूला बनेगा B is directly proportional to I divided by R, and here, here B is, B is क्या, strength of, B is strength of magnetic field, strength of magnetic field. Clear है? क्लियर है? सवाल का आंसर क्लियर है? Love you, love you all, love you all. Aarohi Kashyap बेटा कैसे हो आप, कैसे हो? सब बढ़िया है ना? तो देखिए अब आंसर देखो इसका, वही जो आपको बताया है, आंसर नहीं था, सॉल्यूशन नहीं था, हमने बता दिया है। करंट पर डायरेक्टली डिपेंड करता है और डिस्टेंस पर इनवर्सली प्रोपोर्शनल डिपेंड करता है। क्लियर है? क्लियर है? कोनो दिक्कत, कोनो दिक्कत भाई, कोनो दिक्कत हो एकदम बताइए। ये देखिए 2009, 2009, 11, 12, 15, इतनी बार पूछा गया है, इतनी बार पूछा गया है, तो हो सकता है आप लोग जाएं और आप लोगों के सामने यही सवाल आ जाए तो कहेंगे अरे सर ने तो हमको बताया था। जी हाँ, हमने बताया था। क्या कह रहा है? State the rule used to determine the direction of magnetic field produced around a straight current carrying conductor. फटाफट आंसर चाहिए भाई, फटाफट आंसर चाहिए। Answer, who is Vinod? Everyone is Vinod. Love you, love you all, love you all, ढेर सारा प्यार। अच्छा आपने मुझे पहले भी देखा है, क्या बात है, कहीं तो देखा होगा।
Right hand thumb rule, right hand thumb rule, ये बच्चे ने कहीं से तो पढ़ रखा है, बच्चा बहुत है क्या चालाक है, बच्चे ने पढ़ रखा है, कह रहा है एक वायर है जिसमें करंट फ्लो हो रहा है, तो उस वायर के अराउंड जो मैग्नेटिक फील्ड है वो हम किस रूल से फाइंड कर सकते हैं। तो बहुत ही एक सिंपल रूल है जो कि कहता है right hand, right hand thumb rule. पर यहां पर राइट हैंड आपका होना चाहिए, आपके किसी साथी का नहीं। राइट हैंड थंब रूल से आप इसके अराउंड मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन पता लगा सकते हैं। थंब आपका होना चाहिए, हाथ आपका होना चाहिए, अपने राइट हैंड का इस्तेमाल ऐसे करना है और क्या करना है, सपोज करना है, पकड़ना नहीं, पकड़ना नहीं है, करंट है, करंट है, पकड़ना नहीं है विनोद, अगर पकड़ लिया तो गड़बड़ हो जाएगा, पकड़ना नहीं है, सपोज करना है कि हमने अपने हाथों में इस वायर को पकड़ रखा है जिसमें करंट फ्लो हो रहा है, सपोज, ठीक है, क्लियर है, क्लियर है, सपोज। अब हमें अपने अंगूठे को जिस डायरेक्शन में करंट फ्लो हो रहा है उस डायरेक्शन में रखना है। तो भैया करंट ऊपर फ्लो हो रहा है, अंगूठे को ऊपर रख दिए, बढ़िया। अब क्या करना है, अपनी उंगलियों को कर्व करना है, अपनी उंगलियों को घुमाना है, और जिस डायरेक्शन में हमारी उंगलियां घूमेंगी वो डायरेक्शन होगी मैग्नेटिक फील्ड की। तो उंगलियां कैसे घूम रही हैं, उंगलियां ऐसे घूम रही हैं, उंगलियां ऐसे घूम रही हैं। तो जब करंट अपवर्ड डायरेक्शन में फ्लो होगा तो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन एंटी क्लॉकवाइज होगी। दाहिने हाथ के अंगूठे का नियम हिंदी में कहें तो, है ना। समझ में नहीं आया, समझ में नहीं आया, कितनी देर भैया कह रहे हैं 12 बजे आप लोगों को good night tata bye bye, थोड़ा इमोशनल स्पीच देके सुला देंगे, है ना। आपके जीवन के कक्षा 10वीं पेपर के फिजिक्स के 2 घंटे और मान लीजिए बचे हैं। अंगूठे को करंट की डायरेक्शन में रखिए और उंगलियों को गोल गोल घुमाइए, तो उंगलियां जिस डायरेक्शन में घूमेंगी वही होगा मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन, ठीक है। तो ये हो जाएगी मैग्नेटिक फील्ड की direction, right hand thumb rule का इस्तेमाल करके फाइंड कर लेंगे। देखो जरा ध्यान से, ये रहा right hand thumb rule. This rule is used to find the direction of magnetic field produced by the current carrying conductor. Statement क्या कहता है? आंसर आपको यही लिखना है, एग्जाम में आपसे पूछेंगे तो स्टेटमेंट ये लिखना है। If a current carrying conductor is imagined to be held in the right hand such that the thumb points in the direction of current, then the curled finger of the hand indicates the direction of magnetic field. Blah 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 blah. ये जो इंग्लिश में बोला है वही बोला है जो हिंदी में समझाए थे, वही बोला है जो कि हिंदी में समझाए थे, है ना। डाउनवर्ड में क्लॉकवाइज, अपवर्ड में एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है, समझ गए, क्लियर है, क्लियर है। अंगूठे को ये ऊपर घुमाइए, वही चीज है जो आपको पता है, right hand thumb rule, clear है। ये रहा स्टेटमेंट। अब देखो इसके बाद भी कुछ है। If current in the conductor flow in upward direction then the direction of magnetic field around the conductor is anti clockwise, and, and on the other hand if the conductor flow in the current flow in the downward direction then the direction of magnetic field around the conductor is clockwise direction. Upward मतलब एंटी क्लॉकवाइज, डाउनवर्ड मतलब क्लॉकवाइज। क्लियर है?
क्लियर है? हाँ भैया क्लियर है, चलिए क्लियर है। State the rule to determine the direction of a force experienced by a current carrying straight conductor placed in a magnetic field which is perpendicular. सवाल अगर समझ में आया है तो आंसर दीजिए, जब तक हम इस सवाल को यहां पर बनाते हैं। अगर सवाल समझ में आया है तो आंसर दीजिए, वरना हम इस सवाल को यहां पर बनाते हैं और फिर एक्सप्लेन करेंगे। सवाल समझ में आया है तो आंसर दे दीजिए, अदरवाइज हम इसको सॉल्व कर रहे हैं यहां पर। तो ये क्या है भाई? ये है आपका मैग्नेटिक फील्ड, ये रहा मैग्नेटिक फील्ड। और हमसे क्या कह रहा है एक बार हम भी पढ़ लें। State the rule to determine the direction of force experienced by current carrying conductor placed in a magnetic field which is perpendicular. ठीक है, आप फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम, Fleming left hand rule, Fleming left hand rule, ठीक है, बिल्कुल सही है, फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल। देखिए अभी दस हजार लोग हैं, मतलब दस हजार लोग एकदम बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टेड है, बहुत ही ज्यादा सीरियस है अपने दसवीं कक्षा के बोर्ड को लेकर। देखो भाई, कह रहा है एक करंट कैरिंग कंडक्टर है, ये क्या है? करंट कैरिंग कंडक्टर। तो according to Hans Christian Oersted, according to Hans Christian Oersted उन्होंने कहा कि जब कभी भी किसी करंट, या हम कहें जब कभी भी किसी कंडक्टर में, जब कभी भी किसी कंडक्टर में करंट फ्लो होता है तो वो कंडक्टर एक टेम्पररी मैग्नेट की तरह बिहेव करने लगता है। According to Hans Christian Oersted, according to Hans Christian Oersted, जब कभी भी किसी कंडक्टर में करंट फ्लो होता है तो वो कंडक्टर एक टेम्पररी मैग्नेट की तरह बिहेव करने लगता है। और ये एक टेम्पररी मैग्नेट ऑलरेडी एक परमानेंट मैग्नेटिक फील्ड में रखा हुआ है। ये टेम्पररी मैग्नेट ऑलरेडी एक परमानेंट मैग्नेटिक फील्ड में रखा हुआ है। तो बच्चों क्या होगा, ये जो परमानेंट मैग्नेटिक फील्ड है वो इस टेम्पररी मैग्नेट पर लगाएगा एक फोर्स, और उस फोर्स को कहा जाएगा मैग्नेटिक फोर्स। उस फोर्स को कहा जाएगा magnetic force. Am I clear? Am I clear? Am I clear? मेरी आवाज समझ में आ रही है जो मैं कहना चाह रहा हूं? मेरा नाम भैया क्या है? मेरा नाम पूछ रहे हैं लोग, मेरा नाम, मेरा नाम बता देता हूं, मेरा नाम बोर्ड में पूछा जा सकता है आपसे। मेरा नाम है Alok Choubey, A L O K C H O U B E Y, Alok Choubey, ठीक है, मेरा नाम आलोक चौबे है। तो देखो वापस से आ जाएं, नाम समझ में आ गया, क्लियर है। देखो ये मैग्नेटिक फील्ड है, बी परमानेंट मैग्नेटिक फील्ड है। यहां पर एक वायर रखा है परपेंडिकुलर इस मैग्नेटिक फील्ड के जिसमें करंट फ्लो रहा है। हंस क्रिश्चियन ओर्स्टेड जी की अगर बात माने तो वो कहते हैं कि जब किसी कंडक्टर में करंट फ्लो होता है तो वो कंडक्टर एक मैग्नेट की तरह बिहेव करने लगता है। तो ये टेम्पररी मैग्नेट की तरह बिहेव करने लगा, इसे हमने एक परमानेंट मैग्नेटिक फील्ड में रखा तो इस पर एक फोर्स लगेगा और जो फोर्स लगेगा उसे हम कहेंगे मैग्नेटिक फोर्स। अब ये जो मैग्नेटिक फोर्स लग रहा है इस वायर पर, उसकी डायरेक्शन क्या होगी? Because, because force is a vector quantity, because force is a vector quantity, यानी मैग्नीट्यूड के साथ साथ डायरेक्शन भी चाहिए। तो ये जो मैग्नेटिक फोर्स की डायरेक्शन है इसका पता लगाने के लिए जिस लॉ का इस्तेमाल करते हैं, जिस नियम का इस्तेमाल करते हैं, उसे कहा जाता है फ्लेमिंग्स, उसे कहा जाता है फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल। और फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल का स्टेटमेंट कहता है कि हमें अपने लेफ्ट हैंड के four finger, middle finger and thumb, four finger, middle finger and thumb, इन तीनों को इस प्रकार से स्ट्रेच करना है कि ये तीनों एक दूसरे के म्यूचुअली परपेंडिकुलर हो जाएं। फिर हमें अपने फोर फिंगर को मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में रखना है, मिडिल फिंगर को करंट की डायरेक्शन में रखना है, तो जो हमारा अंगूठा होगा वो मैग्नेटिक फोर्स की डायरेक्शन शो करेगा, जो कि इस केस में इनवर्ड है। बिल्कुल सही जवाब कह रहे हैं आप लोग, बिल्कुल सही जवाब कह रहे हैं, into the page, into the page, सब लोग एकदम सही कह रहे हैं, सही कह रहे हैं भैया, सब लोग एकदम सही कह रहे हैं, बहुत बहुत सही है, बहुत बहुत सही है, इतना ज्यादा सही कैसे हो सकते हो, बिल्कुल सही जवाब है। देखो Fleming left hand rule statement पे आते हैं वापस। Stretch the left hand such that the thumb, first finger and the central finger are mutually perpendicular to each other. If the first finger points in the direction of magnetic field and the central finger point in the direction of current, then the thumb will point in the direction of motion or the force as shown in the figure. वही चीजें जो आपको बोली है इंग्लिश में लिख दिया है, तो ऐसा लग रहा है कि बहुत कुछ ज्यादा हो गया है, ज्यादा कुछ ज्ञानी वाली है, ऐसा कुछ नहीं है, वही सिंपल सी चीज है जो कि आपको बताया है। क्लियर है? देखो, thus in Fleming left hand rule, first finger show the direction of magnetic field, central finger show the direction of electric current flowing in the conductor, thus thumb, thumb show the direction of force on the conductor. Clear है? क्लियर है? समझ में आया? क्लियर है? सब, सब सही है, सही है, सही है, सही है। चलो भैया अगला सवाल। सवाल यह है, a compass needle deflection, a compass needle shows deflection when brought near a current carrying conductor. Why? ये वाई बहुत पूछते हैं बोर्ड वाले, भाई हमको क्या पता है, हमको क्या पता है, हम छोटे से बालक हैं, हमसे तुम पूछते रहते हो वाई वाई वाई। यार हम लोग पढ़ाई क्या करें, मतलब वाई बताएं कि हम लोग पढ़ाई करें, समझ में नहीं आता है, पर ठीक है क्या करें, बताना पड़ता है, वरना नंबर नहीं देंगे, ये लोग धमकी देते हैं, नंबर नहीं देंगे, नंबर नहीं देंगे, डराते हैं।
डराते हैं भाई, बहुत डराते हैं कि नंबर नहीं देंगे। ये देखिए, अच्छा कंपास निडल क्या होता है, कोई बताएगा क्या? कोई बालक बालिका, कोई विनोद, कोई भी कोई बताएगा कंपास निडल क्या होता है, इसका इस्तेमाल क्यों किया जाता है, इस कंपास का इस्तेमाल क्यों किया जाता है? बाहरी चुंबकीय क्षेत्र, कंपास का इस्तेमाल क्यों किया जाता है? राधे राधे सर जी, राधे राधे, राधे राधे। तो ये है भैया कंपास, कंपास का इस्तेमाल किया जाता है डायरेक्शन का पता लगाने के लिए, डायरेक्शन का पता लगाने के लिए कंपास का इस्तेमाल किया जाता है। जब इस करंट कैरिंग कंडक्टर के बाजू में रखेंगे कंपास, तो इस कंपास की नीडल में, जो कि कैसी है, जो कि है मैग्नेटिक नेचर की, ये मैग्नेटिक नेचर की है, ये मैग्नेटिक नीडल है, इसके अंदर मैग्नेट होता है, ये मैग्नेटिक नीडल है, इसमें डिफ्लेक्शन शो होता है क्योंकि this current carrying conductor, this current carrying conductor start behaving like a, start behaving like a magnet, start behaving like a magnet. जब इसमें करंट फ्लो होता है तो ये मैग्नेट की तरह बिहेव करने लगेगा और इस मैग्नेट के अराउंड क्या होगा, मैग्नेटिक फील्ड, और इसके मैग्नेटिक फील्ड में, इसके मैग्नेटिक फील्ड में हमने इस कंपास निडल को रखा है, तो ये इस कंपास निडल पर क्या लगाएगा, ये इस कंपास निडल पर लगाएगा मैग्नेटिक फोर्स, इस कंपास निडल पर लगेगा मैग्नेटिक फोर्स, और उस मैग्नेटिक फोर्स की वजह से ये जो कंपास निडल है वो डिफ्लेक्शन शो करेगी। बस इतना सिंपल सा है, इतना सिंपल सा है, क्लियर है, समझ में आया? अरे रोइए नहीं भाई, रोना नहीं आ रहा है, अभी पढ़ाई आ रही है, अभी बस पढ़ाई आ रही है, अंदर से एक ही चीज आ रही है जो कि है पढ़ाई, ठीक है, क्लियर है। उस पर मैग्नेटिक फोर्स लगता है कंपास निडल पर, इस वजह से डिफ्लेक्शन शो करता है। चलो देखो, a compass needle is a small magnet, when it is brought near a current carrying conductor, it experience a magnetic force due to the magnetic field around the current carrying conductor, hence it get deflected due to this magnetic force. बहुत सिंपल है, है ना, क्लियर है, समझ में आ गया? जीटीए भी खेलो, जीटीए तो खेलना नहीं आता है, जीटीए तो खेलना नहीं आता है, बाकी आप लोग कहेंगे तो इससे अलावा एक थोड़ा सा सवाल पूछ लेंगे, कुछ एक पहेली पूछ लेंगे अगर आप लोग कहेंगे तो, जैसे पिछली बार पूछा था, सिंपल पूछ लिया था, आप लोगों ने बता दिया था, पर ये नहीं लगता इस बार बता दोगे। चलो बताओ, एक गुफा के दो रखवाले, दोनों लंबे दोनों काले। एक गुफा के दो रखवाले, दोनों लंबे दोनों काले, अगर बता दो तो फिर मान जाएंगे भाई, फिर इजी पीजी क्वेश्चन करते हैं, है ना। एक गुफा के दो रखवाले, दोनों लंबे दोनों काले।
ये गड़बड़ है, कुछ तो गड़बड़ है, कुछ तो गड़बड़ है। सब लोग पढ़ के आए हो, सब लोगों ने कहीं देखा है। मुस्टैच, मुस्टैच, मूछ, बिल्कुल सही सवाल है, बिल्कुल सही जवाब है भाई, बिल्कुल सही जवाब दे रहे हो, सही जवाब है। मतलब लग रहा है कि पढ़ाई नहीं कर रहे हो, बस यही सारी चीजें करते हो। चलो वापस फटाफट करते हैं, फटाफट करते हैं, फिर लास्ट में थोड़ा वो होगा ना, विदाई सेशन होगा। Draw the pattern of the field lines of a magnetic field through through and around a current carrying solenoid. एक सोलेनॉइड के अराउंड मैग्नेटिक फील्ड हमको रिप्रेजेंट करना है। 9, 11, 12, 13, 15, सर हर साल पूछा गया है। अब देखो ये बना बनाया था तो हमने सोचा यही दिखा दें, हमने सोचा यही दिखा दें। ये एक सोलेनॉइड है जिसमें एन नंबर ऑफ कॉपर की इंसुलेटेड कॉपर कॉइल है, इंसुलेटेड वायर है कॉपर का, उसकी कॉइल बनाई है एन नंबर, उसको एक हमने बैटरी से जोड़ दिया। जब उसमें करंट फ्लो होगा तो उसके अराउंड जो मैग्नेटिक फील्ड होगा वो एक बार मैग्नेट के समान होगा, यानी magnetic field, magnetic field around, magnetic field around a solenoid, magnetic field around a solenoid is same as a bar magnet. एक बार मैग्नेट के अराउंड जैसा मैग्नेटिक फील्ड होता है सेम वैसा ही होता है सोलेनॉइड के अराउंड, सोलेनॉइड के अराउंड, ठीक है, नॉर्थ टू साउथ। अच्छा चलिए, हाँ दो मिनट किया उसको वापस अपलोड करवाएंगे, ठीक है। अब देखो एक सवाल है आप लोगों से, आ, हो सकता है कि पूछा जा सके। आपको अगर कह दिया जाए कि आपको इस सोलेनॉइड की पोलैरिटी चेक करनी है, इस सोलेनॉइड की पोलैरिटी चेक करनी है, ये वाला है एंड वन, ये वाला है एंड टू, इसमें करंट ये फ्लो हो रहा है ऐसे, तो आप कैसे बताएंगे ये वाला पोल कौन सा है, ये वाला पोल कौन सा है? भाई कैसे घबरा रहे हो यार, कैसे कर रहे हो, कैसे कर रहे हो? बिना मेहनत करे मंजिल मिल जाती है क्या? आपको चाहिए मंजिल खूबसूरत, मेहनत करने तैयार नहीं हो। ये कौन सा पोल होगा, ये कौन सा पोल होगा, ये कौन सा पोल होगा? First south second north, first south second north, ठीक है, ठीक है। चलो भैया थकान हो रही है, थकान हो रही है तो कुछ सुनाता हूं, कुछ सुनाता हूं, थोड़ा जोश आएगा, थोड़ा जज्बा आएगा, उसके बाद फिर आप लोग थोड़ा रुकोगे, एनर्जी आएगी। थोड़ा सुनना जरा ध्यान से सुनना। हाँ हाँ वह मंजर भी आएगा, हाँ वह मंजर भी आएगा, प्यासे के पास खुद समंदर भी आएगा।
बस थक कर ना बैठ ए मंजिल के मुसाफिर, बस थक कर ना बैठ ए मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मजा भी आएगा। तो थकना नहीं है और बैठना नहीं है, पढ़ते रहना है, सवाल करते रहना है। तो भैया जहां से करंट एंटर करता है वो साउथ पोल, जहां से करंट बाहर निकलता है नॉर्थ पोल, बस इतना सा याद रखो। या देख लो करंट की डायरेक्शन अगर क्लॉकवाइज है तो साउथ पोल, अगर करंट की डायरेक्शन एंटी क्लॉकवाइज है तो नॉर्थ पोल। इस प्रकार से आप इसकी पोलैरिटी चेक कर सकते हो एक सोलेनॉइड की। तो थकना नहीं है, थकना नहीं है, रुकना नहीं है, ना तो थकना है ना तो रुकना है, never give up, give up नहीं करना है। What is the meaning of term frequency of an alternating current? Alternating current में फ्रीक्वेंसी का मतलब क्या होता है? फ्रीक्वेंसी का मतलब क्या होता है? फ्रीक्वेंसी का मतलब क्या होता है? जल्दी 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 बताओ। What is the मतलब of frequency? What is the मतलब of frequency? What is the मतलब ऑफ फ्रीक्वेंसी? ठीक है, देखो भैया जरा ध्यान से, फ्रीक्वेंसी का मतलब क्या है समझाते हैं। देखो सब लोग आ रहे हैं, सब लोग आ रहे हैं, जोश के साथ आ रहे हैं, बिल्कुल बहुत बढ़िया, ऐसा ही जोश चाहिए, बने रहना चाहिए जोश, फिर आप लोगों को भी मजा आएगा। आप कहेंगे कि हाँ यार हमारे अंदर भी पोटेंशियल तो है, बारह बारह घंटे हम लोग पढ़ सकते हैं। ये देखिए भैया, ये क्या है? ये एक अल्टरनेटिंग करंट है जो कि अपनी डायरेक्शन कंटिन्यूअसली चेंज कर रहा है, ये अपनी डायरेक्शन कंटिन्यूअसली चेंज कर रहा है, ये अपनी डायरेक्शन कंटिन्यूअसली चेंज कर रहा है। तो फ्रीक्वेंसी का मतलब क्या है? फ्रीक्वे love you love you love you all love you all. Frequency का मतलब है कि जो करंट कैरिंग करंट है वो एक सेकंड में कितने साइकिल कंप्लीट कर रहा है। फ्रीक्वेंसी का मतलब है, फ्रीक्वेंसी का मतलब है number of cycle per second, number of, number of cycle, cycle per second. वो चलाने वाली साइकिल नहीं जो रेंजर और ए वन की आती थी वो वाली साइकिल नहीं। बस साढ़े नौ बजे, सवा साढ़े ग्यारह बजे, साढ़े ग्यारह बजे, साढ़े ग्यारह बजे, साढ़े ग्यारह बजे खत्म कर देंगे भैया। दो घंटा बचा है, आखिरी चैप्टर बचा है। आप समय ना पूछिए, समय पूछेंगे दिल में दर्द होगा, दिल में दर्द होगा, बहुत दुख होगा। समय ना पूछिए क्योंकि आखिरी समय है, आखिरी बार आप लोग फिजिक्स पढ़ रहे हैं क्लास, क्लास टेंथ की बोर्ड एग्जाम के लिए, तो पढ़ लेते हैं भाई, पढ़ लेते हैं। Number of cycle per second, देखिए जीरो से स्टार्ट करें तो ए तक एक साइकिल हो रही है, फिर ए से लेके बी तक एक साइकिल हो रही है, यानी जीरो से बी तक टोटल दो साइकिल। अब मान लेते हैं जीरो से बी तक जाने में एक सेकंड लगा, तो एक सेकंड में इसने कितने साइकिल कंप्लीट किए? दो। फ्रीक्वेंसी हो जाती दो। Number of cycle per second is known as frequency. And अगर हम बात करें इंडिया में, इंडिया में जो करंट फ्लो होता है उसकी फ्रीक्वेंसी कितनी होती है? इंडिया में जो करंट फ्लो होता है उसकी फ्रीक्वेंसी कितनी होती है? इंडिया में जो करंट फ्लो होता है उसकी फ्रीक्वेंसी कितनी होती है? कोई बताएगा? 50 हर्ट्ज होती है, 50 हर्ट्ज होती है, बिल्कुल सही जवाब है। इंडिया में जो करंट फ्लो होता है उसकी फ्रीक्वेंसी 50 हर्ट्ज होती है। अब अगर इसी में एक सवाल मैं ऐड कर दूं, एक सवाल ऐड कर दूं, तो जो करंट है अपनी डायरेक्शन कितनी बार चेंज करता है?
How many times current, how many times current changes its direction. जो करंट है वो अपनी डायरेक्शन कितनी बार चेंज करता है 50 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी में, कितनी बार चेंज करता है? देखिए आंसर आया कि नहीं, आंसर आया कि नहीं, 100 बार। बिल्कुल सही जवाब है, 100 बार चेंज करता है, क्योंकि देखो एक साइकिल में दो बार चेंज हो रहा है, एक साइकिल में एक बार ऊपर गया, एक बार नीचे आया, तो एक साइकिल में करंट अपनी डायरेक्शन दो बार चेंज कर रहा है, 50 हर्ट्ज यानी 50 साइकिल में 100 बार डायरेक्शन चेंज करेगा। बिल्कुल सही जवाब है, बिल्कुल सही जवाब है, बिल्कुल सही जवाब है। चलिए भैया इसका आंसर दिखा देते हैं, फ्रीक्वेंसी का मतलब क्या है। Frequency of an alternating current measures how many cycles it makes in 1 second, and in India frequency of AC is 50 hertz और cycle per second, 50 cycle per second बिल्कुल सही जवाब है। थके तो नहीं हो? काहे? ऐ विनोद थके तो नहीं हो? चिंटू पिंटू पप्पू, ओ भाई चिंटू पिंटू पप्पू विनोद आप लोग थके तो नहीं है? बच्चा लोग, बच्चा पार्टी, मुझे नहीं लगता आप लोग थके होंगे, आपके अंदर बहुत सारा एनर्जी है, इतना एनर्जी है कि अभी आप लोग कल तक पढ़ लेंगे। सर ज्यादा हो गया ये, है ना, ज्यादा हो गया, हाँ मुझे भी लग रहा है ज्यादा हो गया, कल तक तो नहीं, हाँ मतलब ठीक है, आ, इतना तो होगा कि एक दो, दो घंटे तो पढ़ लो, कल तक तो बहुत ज़्यादा ही हो गया, माफ़ी चाहते हैं, कल तक ये एनर्जी नहीं है। What is an alternating current considered to be advantageous over direct current of for long range transmission of energy, electric energy? State one advantage of AC over DC. कह रहा है कि अल्टरनेटिंग करंट क्यों ज्यादा एडवांटेजियस होता है ओवर डीसी, यानी अगर हम लॉन्ग रेंज में करंट को ट्रांसफर करना चाहें, मैं चाहूं यहां से मुझे दिल्ली, नहीं दिल्ली में तो छोड़ो, दिल्ली नहीं हम मुंबई भेजते हैं, मेरा मन हो गया कि यहां से मुझे मुंबई करंट को भेजना है, कैसे? वो बड़ी बड़ी हाई टेंशन लाइन होती है, तो मैं यहां से मुंबई किस करंट को भेजूंगा, अल्टरनेटिंग करंट को या डायरेक्ट करंट को? जोश तो हाई है, जोश तो हाई है, बहुत सारा प्यार है आप लोगों से, बहुत सारा प्यार है। It can travel long distance without much loss in energy, बिल्कुल सही, सब नो लॉस नहीं, नो लॉस नहीं, लॉस होता है पर ज्यादा लॉस नहीं होता है, बिना लॉस के तो हो ही नहीं सकता भैया, ए भाई बिना लॉस के नहीं हो सकता है, आप गड़बड़ हैं, गड़बड़ हैं, गड़बड़ हैं, बिना लॉस के नहीं है, असंभव है, असंभव है। लॉस होता है पर कम लॉस होता है, विदाउट लॉस असंभव, असंभव, कह नहीं सकते, होगा ही नहीं, ठीक है। तो एडवांटेज यही होता है। AC can be transmitted to long distant places without much loss of electric energy with the help of the transformer, यानी एनर्जी का लॉस तो होता है पर वो लॉस कम होता है, इतना कम होता है कि बहुत ज्यादा हो जाता है, मतलब लॉस कम होता है, सिंपल सी बात है, इतना समझ लीजिए। सवाल अगला कह रहा है how is the type of current that we receive in domestic circuit different from one that runs a clock.
तो अगर हम बात करें डोमेस्टिक सर्किट में, तो डोमेस्टिक सर्किट में कौन सा करंट आता है और एक क्लॉक में, सॉरी डोमेस्टिक सर्किट में कौन सा करंट होता है और एक क्लॉक में कौन सा करंट होता है? आंसर नहीं आया है अभी तक। AC and DC, AC and DC. भैया डोमेस्टिक सर्किट में जो करंट हमको मिलता है उसे बोलते हैं अल्टरनेटिंग करंट। अब बहुत से लोग कह रहे होंगे कि सर ये क्या है, एसी एयर कंडीशनर है? नहीं, अल्टरनेटिंग करंट है। डीसी क्या है सर? डायरेक्ट करंट है। सर ये होता क्या है? सवाल तो अच्छा है, होता क्या है डायरेक्ट करंट? तो आगे है सवाल एक पूरा, एसी एंड डीसी में डिफरेंस भी पूछा है तो डिटेल में बताएंगे एसी क्या है, डीसी क्या है। तो जो डोमेस्टिक सर्किट में करंट आता है वो अल्टरनेटिंग करंट होता है, जो क्लॉक में हमें करंट मिलता है वो कौन सा होता है? Direct current. और ये जो करंट है हमको किससे मिलता है? तो इसको मिलता है सेल से, ये मिलता है बैटरी से। सेल का इस्तेमाल करते हैं हम, बैटरी का इस्तेमाल करते हैं जिससे कि हमें डायरेक्ट करंट मिलता है। और अल्टरनेटिंग करंट हमको कहां से मिलता है? तो ये हमें मिलता है एसी, एसी जनरेटर से। ये हमें एसी जनरेटर से अल्टरनेटिंग करंट मिलता है, हमें सेल या बैटरी से मिलता है डायरेक्ट करंट। बिल्कुल सही जवाब है, सही जवाब कह रहे हैं। अरे यार चैट बॉक्स में थोड़ा जोश नहीं दिख रहा है, चैट बॉक्स में थोड़ा जोश नहीं दिख रहा, थोड़ा एनर्जी चाहिए। चैट बॉक्स में थोड़ा सा एक बार एनर्जी लेके आइए, थोड़ा फूल पत्ते बौछार करवाइए ताकि लगे कि हाँ ऊर्जा है, जीवन में थोड़ा रंग है। ऐसा लग रहा है कि रंग चला गया है, सारा रंग खत्म हो गया है। अभी आप लोग पढ़ के आए हैं Human Eye and colourful world, colour तो दिख ही नहीं रहा है, थोड़ा कलरफुल बनाइए। आरोही कश्यप बेटा लव you, love you, सभी को बहुत सारा प्यार, लव, बहुत सारा प्यार। तो जल्दी भैया थोड़ा रंग दिखाइए, रंग बिछाइए ताकि लगे कि हाँ जीवन में रंग है, मजा आएगा, जोश आएगा। The current received in the domestic circuit is alternating current and the one that runs a clock is a direct current. अब alternating current और direct current में क्या डिफरेंस है? तो जो alternating current होता है, ये देखो रंग आ गया, अब थोड़ा रंग बिरंगा ऐसा लग रहा है कि जीवन में खुशियां हैं, जीवन में रंग है। तो जो अल्टरनेटिंग करंट होता है बेटा, उसका जो मैग्नीट्यूड है वो चेंज होता है और उसकी डायरेक्शन भी बदलती है। यानी alternating current varies in magnitude and change in direction periodically, यानी उसका मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन बदलता रहता है पीरियोडिकली। बट अगर हम लोग बात करें, अगर हम लोग बात करें किसकी, डायरेक्ट करंट की, तो उसका मैग्नीट्यूड मे और मे not, मे और मे not, यानी बदल भी सकता है, नहीं भी बदल सकता है। बट अगर हम बात करें डायरेक्शन की तो वो नहीं बदलेगी, डायरेक्शन कभी नहीं बदलेगी, पर मैग्नीट्यूड मे और मे not be change, बदल सकता है, नहीं भी बदल सकता, पर डायरेक्शन नहीं बदलेगी। बस ये सिंपल सा फंडा है। However, the magnitude of direct current may or may not change with the passage of time, but its direction remains the same. ये नहीं बदलेगा, है ना। अच्छा, एक छोटा सा प्यारा सा सवाल आया है, थक गए हो क्या? थक गए हो क्या? थकान हो गई क्या? नींद आ गई है क्या? कुर्सी पे बैठे बैठे थक गए हो? अगर थक गए हो तो जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ, अभी आपकी एक मिनट में थकान दूर कर देंगे। अगर थक गए हो, नींद आ रही है, आलस आ रहा है, बैठे बैठे कमर दुख गया है, तो बताइए एक मिनट में सब कुछ दूर हो जाएगा। चलो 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 जल्दी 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 जल्दी, क्या करना है, क्या करना है, क्या करना है? लैपटॉप से, फोन से, जिससे भी अपना लेक्चर देख रहे हो उसको वहीं टिका दो। सबसे कहना है, सबसे करना है, लैपटॉप से, फोन से, जिससे भी आप ये लेक्चर अभी देख रहे हो उसको वहीं पर रख दो। जिस भी कुर्सी पर, टेबल पर, जिस भी बेड पर बैठे हो वहां से खड़े हो जाओ सब लोग। चैट रुक जाएंगे तो मैं समझ गया हूं कि सब लोग अपने इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस से दूर हो गए हैं, तो सभी लोग अपने इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस से दूर हो जाइए। आप चाहे लैपटॉप से देख रहे हो, चाहे फोन से देख रहे हो, जिस भी डिवाइस से देख रहे हो उसको रखो, वहां से दूर हट जाओ और जाके खड़े हो जाओ सामने, इतना सामने खड़े हो जाओ ताकि आपको मेरी आवाज सुनाई दे और आप मुझे देख पाओ। जल्दी से जाके सब खड़े हो जाओ, जल्दी से सब लोग जाके खड़े हो जाओ। और फिर क्या करना है, जल्दी से जल्दी से, जैसे ही कमेंट रुकेगा, कमेंट बॉक्स में चैट स्लो हो जाएगा, हमको पता चल जाएगा कि आप लोग अपने डिवाइस से दूर हट गए हो, अपने डिवाइस से दूर हट गए हो। जल्दी से हट जाओ, जल्दी से हट जाओ, थोड़ा दूर हो जाओ, जल्दी से दूर हट जाओ। आपको क्या होना है, जल्दी से दूर हटना है, दूर हटना है, जल्दी से दूर हट जाओ। दूर हट के क्या करना है, फिर सीधे खड़े हो जाओ। देखो अपने डिवाइस में आपको हम दिखाई दे रहे हैं, पूछ बताना नहीं है, दिखाई दे रहे हैं, आप अपने मन को बता दो, हाँ सर जी दिखाई दे रहे हैं। चलो अपने हाथों को उठाओ, ऐसे हाथों को उठाओ, हाँ ये ये थोड़ा एक्सरसाइज करो, एक्सरसाइज करो, ऐसे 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 अपने हाथों को, अपने हाथों को हिलाओ, ऐसे एक्सरसाइज करो, हाथों को एक्सरसाइज करो। अरे हट गए तो फिर कैसे मैसेज कर रहे हो, हट गए हो तो फिर कैसे मैसेज कर रहे हो? अपने हाथों को हिलाओ, थोड़ा जंपिंग जपांग जंपक जंपक एक्सरसाइज करो, थोड़ा नींद भगेगी फिर एनर्जी आएगी, नींद भगेगी एनर्जी आएगी, जल्दी से, है ना। थोड़ा सा एक्सरसाइज करो, एक्सरसाइज करो जल्दी से, एक पैर पे खड़े हो जाओ, थोड़ा बैलेंस करने की कोशिश करो, एक पैर पे बैलेंस करने की कोशिश करो, बैलेंस करने की कोशिश करोगे, थोड़ी देर खड़े होगे, सब नींद भग जाएगा, सब आलस दूर हो जाएगा, ठीक है। जल्दी से करो, जल्दी से करो, साले आलस दूर हो जाएगा, भग गया आलस, भाग गया, दूर हो गया। एक पैर पे खड़े होने की कोशिश करो, बैलेंस करो खुद को, बैलेंस करो, नहीं होगे नींद भग जाएगी, सारा जो थकान है सब खत्म हो जाएगा, वापस फुल एनर्जी हो जाएगी और आ जाओ फुल एनर्जी के साथ। तो हाउस द जोश, हाउस द जोश, फुल एनर्जी के साथ फिर से वापस आ चुके हैं। सवाल कह रहा है mention the colour convention for live, बहुत simple, mention the colour convention for live, neutral and earth wire. बहुत सिंपल सवाल है। कह रहा है भैया कि भैया लाइव वायर का कलर क्या होता है, न्यूट्रल का क्या होता है, and, and wire, earth wire का क्या होता है। तो लाइव वायर का बहुत सिंपल है, लाइव वायर का रेड होता है।
जनरली रेड होता है मैक्सिमम, बट कभी-कभी आपको ब्राउन भी दिख जाएगा। तो रेड या ब्राउन। अगर हम न्यूट्रल वायर की बात करें तो न्यूट्रल वायर आपको ब्लैक या ब्लू दिख जाएगा। अगर अर्थ वायर की बात करें तो अर्थ वायर आपको ग्रीन कलर के इंसुलेशन में दिखेगा। बिल्कुल सही जवाब है red black green, red black green. ये रेड या ब्राउन भी हो सकता है, रेड या ब्राउन। वैसे अगर बात करें तो मैक्सिमम, मैक्सिमम आपको यही देखने को मिलता है, मैक्सिमम आपको यही देखने को मिलता है रेड ही। और यहां पर आपको यह देखने को मिलता है मैक्सिमम ब्लैक, पर ब्लू भी आपने कभी देखा होगा। फिर एक ग्रीन होता है, ठीक है। तो अब वापस एनर्जी आ गई है, नींद नहीं आ रही है, एक पैर पे आप लोगों ने खड़े होकर देख लिया है, आपकी नींद भाग चुकी है। देखो live wire is covered with insulation of red और brown colour, neutral wire is covered with an insulation of black colour and earth wire is covered with an insulation of green colour, green colour, ठीक है, ग्रीन कलर, ठीक है। क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है सर, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, क्लियर है। आगे चलते हैं अगले सवाल पर। What do you understand by the current rating of an electric fuse? एक इलेक्ट्रिक फ्यूज पर करंट रेटिंग लिखा है, इसका मतलब क्या है? इससे आप क्या समझते हैं? इससे आप क्या समझते हैं? इससे आप लोग क्या समझते हैं? एक इलेक्ट्रिक फ्यूज का करंट रेटिंग लिखा हुआ है, उसका मतलब क्या है? तो भैया उसका मतलब यह है कि उस फ्यूज में उससे ज्यादा करंट फ्लो हुआ तो वो फ्यूज खराब हो जाएगा and the fuse will melt, the the fuse will, the fuse will melt and circuit, and circuit will break. Fuse melt हो जाएगा, सर्किट ब्रेक हो जाएगा, फ्यूज मेल्ट हो जाएगा, सर्किट ब्रेक, ब्रेक हो जाएगा। फ्यूज क्या है? तो फ्यूज भैया एक सेफ्टी डिवाइस है। फ्यूज एक सेफ्टी डिवाइस है जो कि हमें प्रोटेक्ट करता है किससे? ओवरलोडिंग की कंडीशन से, आग ना लगने से, आग सॉरी आग लगने से प्रोटेक्ट करता है। फ्यूज का काम होता है। देखो the maximum amount of current, the maximum amount of current that can be passed through the fuse wire without melting it, यानी मैक्सिमम करंट कितना फ्लो हो सकता है बिना उस फ्यूज वायर को मेल्ट किए। ठीक है, क्लियर है, क्लियर है भैया, सब सही, सब सही। अरे नींद आ रही है, सीमा चौक में नींद आ रही है तो एक पैर पे खड़े हो जाइए, बैलेंस करने का कोशिश कीजिए। बैलेंस, ये देखो भाई, ये लड़का देखो 20 पुशअप लगा के आ गया है, क्या बात है। एनर्जी हो तो इतनी हो भैया, एनर्जी हो तो इतनी हो, इतनी एनर्जी हो, कितनी, 20 पुशअप लगा लिया है, एकदम खड़े हो, बैलेंस कीजिए, एकदम फटाफट चल रहे हैं आप लोग, स्पीड देख रहे हैं, कोई टाइम वेस्ट नहीं हो रहा है।
List two characteristics of the material, list two characteristics of the material to be used in the fuse wire. Fuse wire में जो मटेरियल यूज किए जाते हैं उनकी क्या कैरेक्टरिस्टिक होनी चाहिए? तो पहला कि मेल्टिंग पॉइंट जो है, मेल्टिंग पॉइंट जो है मटेरियल का वो लो होना चाहिए ताकि वो जल्दी से मेल्ट हो जाए, सर्किट को ब्रेक कर दे, बाकी सारे इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस को जलने से बचा ले। दूसरा, उसका रेजिस्टेंस बहुत कम होना चाहिए। भैया रेजिस्टेंस ज्यादा नहीं होना चाहिए, रेजिस्टेंस ज्यादा होगा तो सारा करंट को रोक देगा, सारा करंट को रोक देगा, जो सर्किट का एफिशिएंसी है वो नीचे चला जाएगा। तो सर्किट के एफिशिएंसी को नीचे नहीं करवाना है और उसका जो मेल्टिंग पॉइंट है वो कम होना चाहिए ताकि आसानी से मेल्ट हो जाए, सर्किट क्या हो जाए, ब्रेक हो जाए। बहुत थक गए हो, इतनी जल्दी थक गए हो, है ना, थकना नहीं है। पुशअप लगा रहे हैं लोग, देखिए खड़े हो रहे हैं, बैलेंस कर रहे हैं। In the figure below, identify the poles marked P and Q as north pole and the south pole. Give reason for your answer. यानी नीचे यहां पर कहीं डायग्राम दिया होगा, डायग्राम दिया होगा, उसमें पूछ रहा है कि जो पोल्स हैं वो मार्क कीजिए, कौन कौन से पोल्स हैं। तो बताइए यहां पर P कौन सा पोल है, Q कौन सा पोल है, रीजन के साथ। P कौन सा पोल है, Q कौन सा पोल है, रीजन के साथ, है ना। जल्दी से बताओ कौन सा पोल है, P कौन सा पोल है। बहुत मजा आ रहा है, दिल गार्डन गार्डन हो गया है, दिल गार्डन गार्डन हो गया है, बिल्कुल गार्डन गार्डन ही होगा, देखिएगा कहीं होटल होटल ना हो जाए दिल। अभी गार्डन तक ही ठीक है। कितना बचा है? बहुत कम बचा है, बहुत कम बचा है। दिल होटल होटल ना हो जाए। नॉर्थ पोल, दोनों नॉर्थ पोल हैं, दोनों नॉर्थ पोल हैं। पी वाला जो है ये नॉर्थ पोल है, क्यू वाला जो है ये नॉर्थ पोल है। रीजन ये है कि दोनों से जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन है वो बाहर की तरफ आ रही है, इससे भी बाहर जा रही है और इससे भी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बाहर जा रही हैं, बाहर जा रही हैं। और किस पोल से बाहर जाती हैं? तो भैया नॉर्थ पोल से बाहर जाती हैं, तो दोनों ही नॉर्थ पोल होंगे। बिल्कुल सही जवाब है, एकदम सही कहा आप लोगों ने। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पर जो कह रहा है, अगला सवाल क्या कहता है देखो, state the factors on which the strength of the magnetic field at a point due to a current carrying conductor depends. State the rule which gives the direction of magnetic field. State the factor on which the strength of the magnetic field at a point due to a current carrying conductor depends. ये पहला सवाल करवाया था, इसका आंसर आप लोगों को पता है, इसका आंसर पता है, इसका आंसर पता है क्या था, किसका आंसर था B is directly proportional to I and inversely proportional to R। इसका मतलब जो मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ है किसी करंट कैरिंग कंडक्टर के कारण वो डिपेंड करता है डायरेक्टली करंट पर और इनवर्सली डिपेंड करता है उसके डिस्टेंस पर। क्लियर है? And state the rule which gives the direction of magnetic field. इस रूल को क्या कहा जाता है? तो इस रूल को कहा जाता है right hand, right hand thumb rule. Right hand thumb rule से हम मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन को फाइंड कर सकते हैं। क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, आंसर सही है, आंसर सही है। तो देखो ये रहा भैया राइट हैंड थंब रूल, किन दो फैक्टर्स पर डिपेंड करता है? तो strength of the electric current flowing in the conductor and the distance of the point from the conductor. कैसे डिपेंड करता है? तो करंट पर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल डिपेंड करता है और जो डिस्टेंस होता है उस पर इनवर्सली प्रोपोर्शनल डिपेंड करता है, ठीक है। तो ये दो फंडे हैं, ये दो फंडे जो कि आपको पता है, ठीक है। अरे डर काहे का लग रहा है, कौन बात का डर लग रहा है बताओ, किसको डर लग रहा है, क्यों डर लग रहा है? हाँ बारह बजे ही मानेंगे, उससे पहले नहीं मानने वाले हम तो नहीं मानेंगे। अगर आप लोग मान जाओ, आप लोग कॉम्प्रोमाइज कर लो तो कर लो, हम नहीं करने वाले, हम नहीं करने वाले, हम कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे, आप लोग चाहो तो कर लो। और भाई डर काहे का लग रहा है? साल भर वेस्ट किए हो, नहीं किए हो ना, घंटों घंटों पढ़ाई किए हो, दो दो तीन तीन चार चार घंटे रोज पढ़ाई किए हो, साल भर पढ़ाई किए हो, तो भाई खुद पर भरोसा रखो ना, काहे का डर है? कोनो डर नहीं है। रिवीजन करवा तो रहे हैं, सब सवाल करवा रहे हैं। अभी लग रहा होगा कितना सारा पढ़ रहे हैं, कैसे निकलेगा। एग्जाम हॉल में जब आओगे ना तो सब निकलेगा। जो मेहनत की है वो रंग लेके आएगी। मेहनत किया है आपने और, और क्या होगा, आपका फल मिलेगा। यानी मेहनत का फल तो मिलता है, है ना भैया, मेहनत का फल मिलेगा, क्योंकि कोशिश करने वालों के लिए कुछ भी असंभव नहीं होता है। फिर से सुनना, कोशिश करने वालों के लिए कुछ भी असंभव नहीं होता है। आप जो चाहें वो होगा, बस कोशिश करते रहना है। डिस्क्राइब एन एक्टिविटी तो show the magnetic field is generated around straight current carrying conductor wire, ठीक है। आठ दस ग्यारह तेरह पंद्रह सत्रह अठारह, सारे सालों में पूछा गया है, है ना, सारे सालों में पूछा गया है, ज्यादा सवाल नहीं है। इसके बाद आपके दस सवाल और होंगे, दस बारह सवाल होंगे, दस बारह सवाल होंगे जिसमें आपके कॉम्पिटेंसी बेस्ड सवाल भी हैं। कॉम्पिटेंसी दस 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 स्लाइड, दस स्लाइड, ठीक है, दस स्लाइड, ठीक है। तो देखो एक एक्टिविटी शो करना है जिसमें बताना है कि करंट कैरिंग कंडक्टर है, उसके अराउंड जो मैग्नेटिक फील्ड है वो जनरेट हो रहा है। कुछ नहीं करना है, एक कार्डबोर्ड लेना है, एक कार्डबोर्ड लेना है, उस कार्डबोर्ड में छोटा सा होल करना है। उस छोटे से होल करने के बाद उस कार्डबोर्ड में से क्या करना है, उस कार्डबोर्ड में एक छोटा सा होल करके वहां से एक वायर को पास कर देना है। एक वायर को पास करना है एक छोटा सा होल करके, ठीक है। कार्डबोर्ड में छोटा सा होल कर दिया है, वहां से वायर को पास कर देना है और उस वायर को एक एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक सर्किट से कनेक्ट कर देना है। उस वायर को एक एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक सर्किट से कनेक्ट कर देना है। फिर एक की लगा दीजिए, ये लो भैया, ये हो गया, ठीक है। अब देखो करना क्या है, करना क्या है आपको, आपको यहां पर इस कार्डबोर्ड पर, इस कार्डबोर्ड पर आपको आयरन फिलिंग्स डाल देना है, चूरा डाल देना है, आपको लोहे का चूरा डाल देना है, पाउडर डाल देना है, आयरन फिलिंग्स। जैसे ही, जैसे ही आप ये की को क्लोज करेंगे, इस की को क्लोज करेंगे, इसमें करंट फ्लो होने लगेगा।
इस वायर में करंट फ्लो होने लगेगा, करंट फ्लो होने लगेगा, तो ये जो कार्डबोर्ड है जिस पर आयरन फिलिंग्स जमी थी, डाली थी आपने, वो आयरन फिलिंग्स क्या होगा, ऐसे अरेंज हो जाएँगी। वो आयरन फिलिंग्स ऐसे कॉन्सेंट्रिक सर्कल के फॉर्म में अरेंज हो जाएँगी और यही एक्टिविटी बताएगी, यही एक्टिविटी बताएगी कि एक करंट कैरिंग कंडक्टर के अराउंड जो मैग्नेटिक फील्ड होता है वो किस प्रकार का होता है, किस प्रकार का होता है। ठीक है, अब ऐसा हुआ क्यों? तो देखिए ये आयरन फिलिंग्स है, यानी ये मैग्नेट से अटैच होंगी, मैग्नेट से अटैच होंगी, मैग्नेट इन पर फोर्स लगाएगा। जब इसमें, ये क्या है, एक करंट कैरिंग कंडक्टर है, जब इसमें करंट फ्लो हुआ तो ये एक मैग्नेट की तरह बिहेव करने लगा, ये एक टेम्परेरी मैग्नेट की तरह बिहेव करने लगा और इस वजह से इसने क्या किया, इस आयरन फिलिंग्स पर लगाया फोर्स, जिसकी वजह से ये आयरन फिलिंग्स इस कॉन्सेंट्रिक सर्कल के पैटर्न में अरेंज हो गई, जो कि शो कर रहा है इस करंट कैरिंग वायर के अक्रॉस मैग्नेटिक फील्ड। और ये कैसा होगा, तो ये क्लॉकवाइज होगा, क्योंकि जो करंट की डायरेक्शन है वो डाउनवर्ड है। ठीक है, डाउनवर्ड है, क्लियर है, समझ में आ रहा है, समझ में आ रहा है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, पुशअप लगा रहे हैं, पुशअप लगा रहे हैं सभी भैया, बहुत बढ़िया, एनर्जी के साथ, एनर्जी, फुल एनर्जी। देखो वही एक्टिविटी यहां पर डिटेल में एक्सप्लेन किए हैं, डिटेल में एक्सप्लेन किए हैं, डिटेल में एक्सप्लेन किए हैं। देखो क्या कह रहा है, आपको एक thick piece of insulated copper wire लेना है, एक कार्डबोर्ड लेना है, ये हमने ले लिया है ना, हमने उस कार्डबोर्ड में से इस वायर को पास करवाना है एक छोटा सा होल करके, ठीक है, ये देखो, और बोर्ड को हॉरिजॉन्टल रख देना है ऐसे। ये देखो कार्डबोर्ड है, यहां पर हमने इस वायर को पास करवाया और यहां पर आयरन फिलिंग्स हम क्या कर देंगे, डाल देंगे, इसमें से करंट फ्लो होगा तो क्या होगा, गोल गोल कॉन्सेंट्रिक सर्कल बन जाएगा। ठीक है, अब इलेक्ट्रिक सर्किट पास करोगे तो आप देखोगे कि जो आयरन फिलिंग्स हैं वो कार्डबोर्ड के अराउंड कैसे हो रही हैं, वो अरेंज हो जा रही हैं कॉन्सेंट्रिक सर्कल के फॉर्म में। कॉन्सेंट्रिक सर्कल के फॉर्म में ऑब्जर्वेशन वही देखा, we find that the iron filings are arrange in concentric circle around the wire as shown in the figure, and if magnetic compass is placed near the current carrying wire at different position, we got concentric circle around the wire as shown in the figure B, and these concentric circle around the wire carrying current represent the magnetic field around the wire. जो आपसे हिंदी में हम कह रहे हैं, जो आपसे हिंदी में कह रहे हैं वही सारी चीजें यहां पर लिखी हैं। ठीक है, क्लियर है भैया, क्लियर है? हाँ सर जी क्लियर है, मार साहब क्लियर है। चलो, a horizontal power line carries current in the east to west direction. What is the direction of magnetic field due to the current in the power line at the point above and at the point below the power line? देखो क्या कह रहा है, तो ये है ईस्ट, ये है वेस्ट, ये है नॉर्थ, ये है साउथ। कह रहा है एक हॉरिजॉन्टल पावर लाइन है जिसमें करंट कहां से कहां फ्लो हो रहा है, तो current east to west flow हो रहा है, current east to west flow हो रहा है। अब कह रहा है एक पॉइंट है जो कि अबव द पावर लाइन है, यानी एक पॉइंट है जो कि यहां पर है, पॉइंट ए, और एक पॉइंट है जो कि बिलो द पावर लाइन है। अब हमसे कह रहा है कि जो मैग्नेटिक फील्ड होगा ए पर कहां से कहां होगा। हम यूपी से हैं, ए, बिहार से हैं, यूपी बिहार के बॉर्डर बलिया, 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 बलिया सुने हो ना, बक्सर, बक्सर का युद्ध, बक्सर का युद्ध पढ़े तो होंगे, बक्सर का युद्ध, बक्सर तो पढ़े होंगे आप लोग, कहां पढ़े होंगे, हिस्ट्री में पढ़े होंगे बक्सर का युद्ध, वहां पर बलिया है, बलिया के बारे में सुने होंगे, है ना। आप पेंसिल से बना लीजिए भैया, पेंसिल से बना लीजिए भैया। देखिए ए पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन क्या होगा, आंसर दीजिए, आंसर दीजिए। अरे क्लॉकवाइज क्लॉकवाइज नहीं, north to south, south to north, west to east, east to west, इस प्रकार का बताना है। डायरेक्शन दिया है ना वेस्ट टू ईस्ट, उस प्रकार का बताइए ना, उस प्रकार का बताइए कैसे होगा। तो देखो current west to sorry east to west जा रहा है, ईस्ट टू वेस्ट जा रहा है, तो आपको क्या लगाना है, आपको लगाना है अरे राइट हैंड का थंब रूल, राइट हैंड का थंब रूल। तो यहां देखिए ईस्ट टू वेस्ट जा रहा है तो करंट की डायरेक्शन ये ये मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन होगी। तो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन ए पॉइंट पर आ रही है, तो कहां से आ रही है, नीचे से ऊपर आ रहा है, नीचे से ऊपर आ रहा है, यानी यहां पर होगा साउथ टू नॉर्थ। और यहां पर, यहां पर क्या होगा, ऊपर से नीचे आ रहा है, यानी यहां पर होगा नॉर्थ टू साउथ। क्या मैं सही कह रहा हूं? क्या मैं, हां मैं बलिया से हूं, क्या मैं सही कह रहा हूं? क्या मैं सही कह रहा हूं? ऊपर होगा साउथ टू नॉर्थ, नीचे होगा नॉर्थ टू साउथ। ऊपर होगा, ऊपर होगा क्या होगा, देखो the direction of magnetic field at the point above power line is from south to north, ठीक है, अब अब होगा साउथ टू नॉर्थ और below. The direction of magnetic field at a point below the power line is from north to south. North to south, clear है? क्लियर है? हाँ भैया बलिया से है, कितनी बार बोले, बिल्कुल वहीं से है, वहीं से एकदम, वहीं वहीं से है, हाँ ठीक है। अगला सवाल, अगला सवाल देखो, अगला सवाल क्या कह रहा है, देखिए फटाफट, स्पीड ठीक है, स्पीड ठीक है कि थोड़ा घटाएं बढ़ाएं? चाय जो पिला रहे हैं आपको उसमें कोनो दिक्कत है? अदरक थोड़ा मिक्स करें या फिर कुछ इलायची, चीनी, चाय पत्ती कुछ लग रहा है, बता दीजिए भाई। कुछ कम लग रहा है, मिर्ची मसाला थोड़ा, नमक वगैरह कुछ कम लग रहा है तो बताइएगा। स्पीड को थोड़ा बढ़ाएं कि घटाएं या फिर सेम पेस पर चलने दें, एक बार बता दीजिए। छपरा से हो? अरे एकदम वहीं छपरा पे तो हम जाते हैं, वहीं पानी पूरी खाने चले जाते हैं, फुल्की खाने चले जाते हैं। स्पीड को क्या करें, स्पीड को क्या करें, स्पीड को कह रहे हैं कि ठीक रखिए, सही चल रहा है, सही चल रहा है, बढ़िया चल रहा है, बढ़िया चल रहा है, बढ़िया चल रहा है, ठीक है, बढ़िया चल रहा है ना, अरे ठीक है, चलो भैया बढ़िया चल रहा है तो चलो आगे सवाल आ गया है। Magnetic compass is placed near a current carrying wire, what will you observe? ठीक, करंट कैरिंग वायर है, कहो हाँ, कहो हाँ गुरुजी, हाँ कहो, कहो भाई, अच्छा लगता है, कहिए हाँ, कहिए हाँ भैया, हाँ कहिए ना, हाँ कहिए हाँ। ये क्या है भाई, क्या है ये? कंपास है, यही कह रहा है ना। अब magnetic compass is placed near a current carrying wire, ठीक है। इस पर क्या हो रहा है, करंट कैरिंग वायर के पास में एक कंपास रखा हुआ है, तो यहां पर क्या होगा, आर डिस्टेंस पर यहां पर एक मैग्नेटिक फील्ड तो होगा ही, आर डिस्टेंस पर एक मैग्नेटिक फील्ड होगा। अब जो मैग्नेटिक फील्ड है वो करंट पर डायरेक्टली डिपेंड करता है, पहला सवाल, और जो डिस्टेंस है उस पर इनवर्सली डिपेंड करता है, दूसरा सवाल, मतलब दूसरा पॉइंट जो हमको पता है। अब क्या होगा, ये सिंपल सी बात है, ये क्या है, ये C C C current carrying conductor है जो कि एक टेम्परेरी मैग्नेट की तरह बिहेव करेगा जब इसमें करंट फ्लो होगा। तो इतनी सी बात हम लोग को पता है, रट रट के रट रट के रट रट के एकदम नींद में भी कह सकते हैं। ये एक टेम्पररी मैग्नेट की तरह बिहेव करेगा, ये ऑलरेडी एक मैग्नेट है, तो ये जो मैग्नेट है इस टेम्पररी मैग्नेट पर, ये जो टेम्पररी मैग्नेट है इस कंपास निडल पर लगाएगा एक मैग्नेटिक फोर्स। इतनी बात क्लियर होगी, कोई दिक्कत नहीं होगी, बिना किसी दिक्कत के इतनी बात तो क्लियर होगी। ये जो वायर है वो इस कंपास निडल पर लगाएगा मैग्नेटिक फोर्स, और वो जो मैग्नेटिक फोर्स है वो कितना होता है, वो होता है B I L sine theta. ये फॉर्मूला आप लोगों ने पढ़ा होगा, ठीक है। अब देखो हमसे पूछ रहा है कि हम क्या ऑब्जर्व करेंगे। फोर्स, यानी इस पर जो मैग्नेटिक फोर्स लगेगा वो इतना लगेगा। पहला कह रहा है फर्स्ट कंडीशन में कि जब करंट बढ़ जाए, जब करंट की वैल्यू बढ़ेगी, तो देखना जरा ध्यान से, अगर करंट की वैल्यू बढ़ती है, अगर करंट की वैल्यू बढ़ती है, करंट की वैल्यू बढ़ेगी, करंट की वैल्यू बढ़ेगी तो जो मैग्नेटिक फील्ड है, मैग्नेटिक फील्ड का स्ट्रेंथ बढ़ जाएगा। करंट की वैल्यू बढ़ने से, करंट की वैल्यू बढ़ने से मैग्नेटिक फील्ड का स्ट्रेंथ बढ़ जाएगा, और अगर मैग्नेटिक फील्ड का स्ट्रेंथ बढ़ रहा है तो जो मैग्नेटिक फोर्स है वो बढ़ जाएगा, और मैग्नेटिक फोर्स बढ़ गया तो डिफ्लेक्शन जो है इस कंपास निडल का, कंपास निडल का डिफ्लेक्शन जो है वो भी बढ़ जाएगा। आजमगढ़ से हो, क्या बात है, बनारस, हाँ जाते रहते हैं, तो डिफ्लेक्शन बढ़ जाएगा। समझ में आया?
दूसरा, when the magnetic compass is displaced away from the wire, यानी हम इसको खींच के दूर लेके जा रहे हैं, खींच के दूर लेके जा रहे हैं, खींच के दूर लेके जा रहे हैं, तो फर्स्ट कंडीशन ये हो गया, खींच के दूर लेके जा रहे हैं, तो सेकंड कंडीशन में हम आर को बढ़ा रहे हैं, ये जो डिस्टेंस है बढ़ रही है, हम आर को बढ़ा रहे हैं, आर बढ़ेगा, आर बढ़ेगा तो बी घटेगा, आर बढ़ेगा तो बी घटेगा, यानी मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ जो है वो घटेगी, और अगर मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ घटी तो फोर्स घटेगा भैया, फोर्स घटेगा, और फोर्स घटेगा मतलब जो कंपास में डिफ्लेक्शन हो रहा है वो डिफ्लेक्शन भी घट जाएगा। बागी बलिया, जी हाँ बागी बलिया, बागी बलिया, एकदम बागी बलिया, सही पहचाने हो, सही पहचाने हो, एकदम बागी बलिया। तो देखिए ये हो जाएगा। क्लियर है समाज, समझ में आया? समाज समझ में आया? समझ में आया? कोई दिक्कत, कोई दिक्कत, कोनो परेशानी, कोनो दिक्कत परेशानी, प्रॉब्लम, दुविधा, संकट, कोनो संकट हो, कोई दुख दिक्कत, कोई दुविधा हो, परेशानी हो, प्रॉब्लम हो, बताइए इस सवाल को समझने में। वायर था, मैग्नेटिक फोर्स लगाएगा कंपास नीडल पर, डिफ्लेक्शन होगा, करंट बढ़ाएंगे मैग्नेटिक फील्ड बढ़ेगा, फोर्स बढ़ेगा, फोर्स ज्यादा लगेगा तो डिफ्लेक्शन ज्यादा होगा, ठीक है। डिस्टेंस दूर करेंगे मैग्नेटिक फील्ड घटेगा, फोर्स घटेगा, डिफ्लेक्शन घटेगा। Love from Ballia, love, love you, love you, love, love to Lucknow, love to Meerut, love to Azamgarh, uh, क्या कह रहे थे, गाजीपुर, बलिया, सभी जगहों को ढेर सारा लव, सबको ढेर सारा लव भैया, ठीक है। तो ये दोनों ही आंसर जो यहां पर करे थे, जो करे थे, सब क्लियर है, सब कुछ क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं। कटिहार को भी ढेर सारा प्यार हमारी तरफ से, pw की तरफ से ढेर सारा प्यार आप सभी लोगों को। अगला सवाल, अगला सवाल, A student perform an experiment to study the magnetic effect of current around a current carrying conductor with the help of magnetic compass. ठीक है, एक स्टूडेंट है, एक एक्सपेरिमेंट कर रहा है magnetic effect of current around a current carrying conductor with the help of a magnetic compass. ठीक है, degree of deflection of the magnetic compass increases when the compass is moved away from the conductor. Okay, देखो सॉल्व करते हैं, सॉल्व करते हैं, उसके बाद फिर देखेंगे क्या कहना चाह रहा है। आप लोग आंसर देते रहिए, आप लोग आंसर देते रहिए, आप लोग कटौती मत करिएगा, कोई कटौती नहीं करेगा, कोई कटौती नहीं करेगा, कोई कटौती नहीं करेगा। आपकी तरफ से आंसर फटाफट आना चाहिए, फटाफट आना चाहिए। मैनपुरी को भी ढेर सारा प्यार भाई, सभी लोगों को, आप सभी लोगों को पूरे pw परिवार की तरफ से दो मिलियन टन प्यार। ये देखो, ये वही है, कंपास है, ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस आर है। हमको बस एक चीज पता है, एक फॉर्मूला पता है, वो लिख लेते हैं। एफ बराबर होता है B I L sine theta. ये फॉर्मूला आप लोगों को पता है, हमको पता है, सबको पता है ये फॉर्मूला, इसको हमने लिख लिया। एक और चीज़ पता है, वो भी लगे हाथ लिख ही लेता हूँ, जब इतना खर्चा हो गया तो एक चिप्स ले ही लेते हैं, ठीक है। B is inversely proportional to R. Clear है, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है। अब देखो कह रहा है कि एक बच्चा है, बच्चा बुद्धि है, बच्चा बुद्धि है, थोड़ा सा कम है, बच्चा बुद्धि है, कह रहा है कि the degree of deflection of the magnetic compass increases, deflection बढ़ रहा है। केस वन की बात करें तो कह रहा है डिफ्लेक्शन बढ़ रहा है। कब बढ़ रहा है? When the compass is moved away from the conductor, यानी जब हम कंपास को दूर लेके जा रहे हैं तो डिफ्लेक्शन बढ़ रहा है। दूर लेके जा रहे हैं मतलब आर बढ़ रहा है। अब भैया ये तो हमको दिया है, अब इसका आंसर देखिए, इसका आंसर क्या होगा? आर बढ़ रहा है, दूर लेके जा रहे हैं, आर बढ़ रहा है तो बी मैग्नेटिक फील्ड का स्ट्रेंथ घटेगा, मैग्नेटिक फील्ड का स्ट्रेंथ घटेगा तो जो मैग्नेटिक फोर्स है वो घटेगा, और मैग्नेटिक फोर्स घटेगा तो डिफ्लेक्शन भी घटेगा। मतलब पहला वाला गलत कह रहा है, पहला वाला गलत कह रहा है, ये गलत कह रहा है, ये स्टेटमेंट गलत है, पहला वाला गलत है। क्लियर हो? क्लियर हो? समझ में आया? पहला वाला गलत है, पहला वाला गलत है, सब लोग सही कह रहे हैं, बिल्कुल सही कह रहे हैं। The degree of deflection of the magnetic compass needle increases when the current through the conductor is increases. बिना सोचे समझे इसको सही कर देते हैं। कह रहा है करंट बढ़ने पर डिफ्लेक्शन बढ़ेगा, बिल्कुल सही बढ़ेगा। तो दूसरे वाले को देखो, करंट बढ़ेगा, करंट बढ़ेगा तो मैग्नेटिक फील्ड का स्ट्रेंथ बढ़ेगा, मैग्नेटिक फील्ड का स्ट्रेंथ बढ़ेगा तो जो फोर्स है वो बढ़ेगा, और फोर्स बढ़ेगा तो डिफ्लेक्शन भी बढ़ेगा। तो वही कह रहा था, जो डिफ्लेक्शन है वो बढ़ रहा है कब? करंट की वैल्यू बढ़ाने पर। करंट की वैल्यू बढ़ाने पर डिफ्लेक्शन बढ़ेगा। दूसरा वाला एकदम सही, एकदम सही कह रहा है, तो दूसरा वाला ट्रू, पहला वाला गलत, दूसरा वाला ट्रू, ठीक है, सही, पहला वाला इनकरेक्ट, ठीक है। रीजन समझा दिए हैं, रीजन समझा दिए। Why does a current carrying conductor kept in a magnetic field experience force and what is the direction of force acting on the conductor? तो what is the direction of force acting on the conductor? ये आप निकाल सकते हैं, एक बहुत ही सिंपल तरीका होता है फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल से। अब कह रहा है जब किसी करंट कैरिंग कंडक्टर को, जब किसी करंट कैरिंग कंडक्टर को मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तो फोर्स लगता ही क्यों है, क्यों लगता है, कौन कहता है लगो, ठीक है, कौन कहता है लगो, कौन कहता है लगो, कौन कहता है लगो। तो भैया देखो, देखो हम दिखाते हैं तब तो देखोगे। ये क्या है, ये एक कंडक्टर है, ये कंडक्टर है, इस कंडक्टर में ढेरों सारे इलेक्ट्रॉन हैं, तो सिंपल सा फंडा है, सिंपल सा फंडा है। आदित्यराज पटना, सभी को नमस्कार। तो भैया ये जब इलेक्ट्रॉन मूव करेंगे किसी मैग्नेटिक फील्ड में, देखिए जब हम इन इलेक्ट्रॉन्स को किसी मैग्नेटिक फील्ड में रखेंगे और ये इलेक्ट्रॉन्स मूव करेंगे तो इन इलेक्ट्रॉन्स पर क्या होगा, इन इलेक्ट्रॉन्स पर फोर्स लगेगा। ये क्या है, मैग्नेटिक फील्ड, और ये इलेक्ट्रॉन्स मूव कर रहे हैं यानी करंट फ्लो हो रहा है, और ये मैग्नेट की तरह बिहेव करेंगे तो इन इलेक्ट्रॉन्स पर इस मैग्नेटिक फील्ड की वजह से फोर्स लगेगा, और सारे इलेक्ट्रॉन्स पर लगने वाले फोर्स को हम टोटल जोड़ दें, यानी इस पर लगने वाला फोर्स, इस पर लगने वाला, इस पर, इस पर, इस पर, इस पर, इस पर, इस पर, सब पर लगने वाले फोर्स को हम एड ऑन करें तो हम देखेंगे कि इस कंप्लीट, इस कंडक्टर पर ही, इस पूरे कंडक्टर पर ही एक फोर्स लग रहा है, इस पूरे कंडक्टर पर ही एक फोर्स लग रहा है जो सारे इलेक्ट्रॉन्स पर लगने वाले फोर्स के सम के बराबर होता है। इस पर लगने वाला फोर्स, इस पर, इस पर, सबको जोड़ोगे तो इस पूरे कंडक्टर पर एक नेट फोर्स लगेगा जिसे मैग्नेटिक फोर्स कहा जाता है। ठीक है, ठीक है, कुछ करो, नींद आ रहा है तो खड़े हो जाओ, वहीं लैपटॉप मोबाइल के सामने खड़े हो जाओ, एक पैर पे बैलेंस करो, एक मिनट तक बैलेंस करो, एक मिनट तक जो बैलेंस कर लेगा उसका नाम लेंगे भाई हम यहां पर, एक मिनट तक जो बैलेंस कर लेगा उसका नाम लेंगे हम। कितनी स्लाइड बची है देखो, गिन लेते हैं कितनी स्लाइड बची है, कितनी स्लाइड बची है, ये सवाल हो गया। एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, बस आपके, आपके नौ सवाल और बचे हैं। अरे भाई धीरे चलो, इतना जल्दी में कहाँ हो, अरे इतना बहुत आगे चले गए तो। अब वो क्या बहुत देर से चल रहा है तो मशीन है, अब ये थोड़ा धीरे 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 हैंग कर रहा है। नौ सवाल बचे हैं, पकड़ के इनको चलाना पड़ रहा है। आप लोगों ने देखो स्लाइड करने को कहा है, अब ये इतना तेजी से मूव कर रहा है कि हम इसको पकड़ नहीं पा रहे हैं। सवा ग्यारह, साढ़े ग्यारह तक मैक्सिमम खत्म कर देंगे, उसके बाद आपको कोनो दिक्कत नहीं होगा। देखो अब मत कहना ढूंढने को, वरना क्या हो जाएगा, दिक्कत हो जाएगा, दिक्कत हो जाएगा। देख रहे हो ना, थोड़ा गड़बड़ कर रहा है क्योंकि बहुत देर से चल रहा है ना, अभी भी मशीन है, दस घंटे से चल रहा है, आप लोग थक गए हैं, फिर ये भी थकना ही चाहिए भाई। थक गया तो देखो कैसे काम बिहेव कर रहा है, ये गड़बड़िया गया है, गड़बड़िया गया है, ऐसे बिहेव कर रहा है। क्लियर है? गोरखपुर से है भाई, बहुत बहुत प्यार। तो समझ गए, समझ गए? तो देखो अब वही चीज यहां पर लिखी है, A current carrying conductors contain moving negatively charged particle electrons, ठीक है। अब each electrons experience a force, हर एक इलेक्ट्रॉन, यानी हमने कंडक्टर को जब किसी मैग्नेटिक फील्ड में रखा तो हर एक इलेक्ट्रॉन पर फोर्स लग रहा है, and the total force experience by the electrons is equal to the force experience by the conductor, यानी सारे इलेक्ट्रॉन्स पर लगने वाले फोर्स को मिलाया जाए तो वो कंडक्टर पर लगने वाले फोर्स के बराबर होता है। And this force acts perpendicular to the both magnetic field and the direction of current in the conductor, and the direction of force acting on the conductor is determined by Fleming left hand rule. और ये जो फोर्स होता है वो कितना होता है, B I L sine theta. अब यहां पर जरा फटाफट वैल्यू तो बताओ, यहां पर बी क्या होता है, यहां पर बी क्या होता है, बी क्या होता है, जल्दी जल्दी बता दो बी क्या होता है। Strength, strength of magnetic field, strength of magnetic field. I क्या होता है, I current होता है। एल क्या होता है, length of the conductor, length of the conductor inside the magnetic field. Theta क्या है, angle between I and B. Done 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 done. Notes आपको pw app पर मिल जाएंगे, नोट्स आपको pw app पर मिल जाएंगे। What is the direction of force acting on the proton? बहुत प्यारा सवाल है, बहुत प्यारा सवाल है। प्रोटॉन इधर आ रहा है, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन ये है, इस पर फोर्स बताओ जल्दी से। अच्छा, इलाहाबाद से है, क्या बात है, प्रयागराज, प्रयागराज नाम हो गया भैया, प्रयागराज नाम हो गया है, इलाहाबाद पहले था। आंसर बताओ, नोट्स मिलेगा बेटा आपको pw app पर। यहां पर बताओ आंसर क्या होगा, फोर्स कहां लगेगा? What is the direction of force acting on the proton? इस प्रोटॉन पर लगने वाला फोर्स कहां पर होगा? Into the page, into the page, into the page कह रहे हैं, out of the page, out of the page, out of the page. तो भैया प्रोटॉन, पहली बात तो एक बात समझ लो कि ये पॉजिटिव चार्ज होता है, इस पर पॉजिटिव चार्ज होता है। और आप लोगों ने Electricity में पढ़ा है कि जो कन्वेंशनल करंट की डायरेक्शन होती है वो पॉजिटिव चार्ज के डायरेक्शन में होती है, यानी जिस डायरेक्शन में आपका पॉजिटिव चार्ज मूव करता है कन्वेंशनल करंट की डायरेक्शन वही होती है। तो करंट की डायरेक्शन नीचे हो जाएगी, करंट की डायरेक्शन यही होगी जिस डायरेक्शन में प्रोटॉन फ्लो हो रहा है, क्योंकि वो पॉजिटिव चार्ज है। मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन ये है, फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल लगाते हैं। देखो हमारी फोर फिंगर मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में करंट, करंट नीचे, करंट नीचे, अंगूठा कहां आ रहा है, बाहर आ रहा है, बाहर आ रहा है, आउटवर्ड, यानी जो फोर्स लगेगा वो कहां लगेगा, आउटवर्ड।
बाहर की तरफ फोर्स लगेगा, जो बाहर की तरफ लगेगा, ठीक है। बिल्कुल सही जवाब है, बिल्कुल सही जवाब है, सब लोग सही कह रहे हैं, बिल्कुल सही जवाब है, ये हो जाएगा आंसर। वही according to Fleming left hand rule the force acting on the current carrying wire, ये सब लगाओगे। To arrow showing the direction of proton represent the direction of current in the conductor, therefore the force acting on the conductor is perpendicular to the plane of paper and in upward direction, ठीक है, ये हो जाएगा, बाहर की तरफ हो जाएगा फोर्स, क्लियर है। चलो ये सवाल देखो, ये सवाल देखो, एक पार्टिकल है, अल्फा पार्टिकल है, will experience any force in the magnetic field if alpha particle are positively charge. तो देखो बच्चों ये क्या है, ये एक मैग्नेटिक फील्ड है, ये एक मैग्नेटिक फील्ड है, इसमें एक चार्ज आ जाता है कहीं से, भूला भटकता, एक भूला भटकता चार्ज आ जाता है, एक भूला भटका चार्ज आ जाता है। तो इस चार्ज पर क्या होगा, इस चार्ज पर ये मैग्नेटिक फील्ड, ये चार्ज पर मैग्नेटिक फील्ड क्या लगाएगा, एक फोर्स लगाएगा। और ये जो चार्ज है ये एंटर कर रहा है यहां पर we velocity से, ये चार्ज इस मैग्नेटिक फील्ड में we velocity से एंटर कर रहा है, तो इस चार्ज पर एक फोर्स लगेगा, इस चार्ज पर एक फोर्स लगेगा, जो फोर्स होता है कितना, जो कि होता है Q, जो कि होता है Q V B, इस पर एक फोर्स लगता है जो कि Q V B के बराबर होता है, जो कि Q V B के बराबर होता है। यहां पर Q क्या है, Q क्या है, तो Q क्या है, चार्ज है, Q है चार्ज। यहां पर V क्या है, V है velocity of charge, velocity of charge यानी चार्ज कितनी वेलोसिटी से एंटर कर रहा है उस मैग्नेटिक फील्ड में। B क्या है, स्ट्रेंथ, B है स्ट्रेंथ ऑफ मैग्नेटिक फील्ड। अब चलो सवाल पर आते हैं, सवाल पर आते हैं, फटाफट सवाल पर आते हैं। बहुत सिंपल सवाल है, बहुत सिंपल सवाल क्या है, कह रहा है कि अल्फा पार्टिकल जो कि पॉजिटिवली चार्ज होता है उस अल्फा पार्टिकल पर क्या कोई फोर्स लगेगा अगर वो रेस्ट पर रखा है। फर्स्ट कंडीशन, आंसर बताइए। लव फ्रॉम ग्वालियर, क्या बात है। फर्स्ट कंडीशन में रेस्ट पर है, फर्स्ट कंडीशन में रेस्ट पर है, इसका मतलब V zero है, और V अगर जीरो है तो फोर्स जीरो लगेगा। फर्स्ट कंडीशन में कोनो फोर्स नहीं लगेगा, फर्स्ट कंडीशन में कोनो फोर्स नहीं लगेगा। दूसरा, if moves in the magnetic field parallel to the lines, यानी मैग्नेटिक फील्ड के पैरेलल मूव करेगा भैया। अगर मैग्नेटिक फील्ड के पैरेलल मूव कर रहा है, पैरेलल मूव कर रहा है, अगर इस फॉर्मूले को थोड़ा मैं और डिटेल में लिख दूं तो ये होता है साइन थीटा।
Sine theta. Parallel move कर रहा है, इसका मतलब थीटा की वैल्यू है zero degree and sine zero degree, sine zero degree होता है जीरो, इस वजह से जो फोर्स है वो अगेन जीरो हो गया, फोर्स जो है वो अगेन जीरो हो गया। थर्ड केस की बात करें तो वो परपेंडिकुलर मूव कर रहा है, इस कंडीशन में फोर्स जीरो हो जाएगा, इस कंडीशन में भी फोर्स जीरो हो जाएगा। थर्ड कंडीशन में क्या रहा है, परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर मतलब थीटा की वैल्यू 90 डिग्री और साइन 90 की वैल्यू होती है 1 जो कि मैक्सिमम होती है। यानी इस कंडीशन में जो फोर्स लगेगा, कौन सी कंडीशन में, परपेंडिकुलर वाली कंडीशन में, परपेंडिकुलर वाली कंडीशन में जो फोर्स लगेगा वो कितना लगेगा, वो मैक्सिमम लगेगा। परपेंडिकुलर वाली कंडीशन में मैक्सिमम फोर्स लगेगा, मैक्सिमम फोर्स लगेगा। बिल्कुल सही जवाब है, बिल्कुल सही जवाब है, बिल्कुल सही जवाब है, बिल्कुल सही कह रहे हो, एकदम सही कह रहे हो बच्चा पार्टी, बिल्कुल सही जवाब है। जस्टिफाई your answer हमने जस्टिफाई कर दिया है। देखो तो ये होता है formula Q V B sine theta. First case में वेलोसिटी जीरो है, रेस्ट पर है तो फोर्स जीरो हो गया। सेकंड केस में पैरेलल कंडीशन में है तो थीटा जीरो तो फोर्स जीरो। थर्ड कंडीशन में परपेंडिकुलर है 90 डिग्री तो जो फोर्स होगा वो कितना होगा, मैक्सिमम फोर्स होगा। ये हो जाएगा आपका answer. Love from Odisha, love from Odisha. आ, मैं कौन से सिटी में हूं, कोई गेस कर सकता है, कोई गेस कर सकता है, कोई गेस कर सकता है? चलो कोई गेस कर सकता है मैं कौन से सिटी में हूं? कोई गेस, कोई गेस, कोई गेस कीजिए। हो, बहुत फटाफट हो गया, थोड़ा सा पानी पी लें अगर आप लोग कहें तो, थोड़ा सा जल्दी हो रहा है, हल्का सा पानी पी लेते हैं विथ your permission. Ratnesh Singh ने सही कहा है, अनुराग गुप्ता ने सही कहा है, रजा अली सही कह रहे हैं। अब आप लोग इनके कमेंट देख के पता लगा लीजिए कि कहां पर हैं, ठीक है। How does the strength of the magnetic field at the centre of a circular coil of a wire. एक सर्कुलर कॉइल है, उसमें करंट फ्लो हो रहा है तो उसके सेंटर पर, एक सर्कुलर कॉइल है जिसमें करंट फ्लो हो रहा है तो उस सर्कुलर कॉइल के सेंटर पर जो मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ है, सॉरी उस, आ, उसके, आ, मैग्नेटिक फील्ड की जो स्ट्रेंथ है वो डिपेंड कैसे करती है, सेंटर पर है ना, यहां पर रेडियस पर, रेडियस पर कैसे डिपेंड करती है, तो मैग्नेटिक फील्ड रेडियस पर डिपेंड करती है inversely proportional, inversely proportional, number of turn पर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, इस पे इनवर्सली प्रोपोर्शनल डिपेंड करता है, इस पे डायरेक्टली प्रोपोर्शनल डिपेंड करता है, ठीक है। नंबर ऑफ टर्न पर, नंबर ऑफ टर्न पर डायरेक्टली डिपेंड करता है, inversely proportional to the radius of coil, radius of coil पर inversely proportional and number of turns पर डायरेक्टली डिपेंड करता है, ठीक है। चलो अगला सवाल, अगला सवाल क्या कह रहा है, the magnetic field produced by a current carrying circular coil having n turns is equal to the n times the magnetic field produced by a current carrying circular coils having a single turn. Explain why. देखो सवाल क्या कह रहा है, सवाल कह रहा है यहां में, यहां पर इस कॉइल में n टर्म्स हैं, इसमें सिर्फ एक ही टर्न है, उसमें करंट फ्लो हो रहा है, सिर्फ एक टर्न है, इसमें करंट फ्लो हो रहा है, ठीक है। अब हमसे कह रहा है कि जो इसके द्वारा मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगा, इसके द्वारा जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगा बी डैश, वो इसके द्वारा प्रोड्यूस मैग्नेटिक फील्ड से एन गुना ज्यादा होगा, ठीक है। इससे प्रोड्यूस मैग्नेटिक फील्ड जो कि बी डैश है, वो एक सिंगल कॉइल से जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो रहा है उससे एन टाइम्स ज्यादा होगा, यानी जितने नंबर्स ऑफ टर्न्स होंगे उतने गुना ज्यादा ये मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा। ऐसा क्यों, ऐसा क्यों? अब दिमाग काम नहीं कर रहा है, दिमाग काम नहीं कर रहा है। चलिए अभी बैठे बैठे एक exercise, love from Varanasi, love to Rohtas. दिमाग काम नहीं कर रहा है, समझ में नहीं आ रहा है, चलिए दिमाग काम नहीं कर रहा है, समझ में नहीं आ रहा है, अभी एक तरीका बताएंगे, एक बेहतरीन तरीका बताएंगे जिससे क्या हो जाएगा, आपको सब समझ में आने लगेगा। करना क्या है, एकदम सीधे आराम से अपने मुंडी को सीधे कर लीजिए, एकदम बॉडी को सीधे कर लीजिए, बॉडी को सीधे कर लीजिए, ठीक है। बॉडी को सीधे कर लेना है और फिर क्या करना है, ऐसे करना है, ऐसे करना है, दो तीन बार करिए। एक बार मुंडी को ऐसे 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 घुमाइए, मुंडी को घुमाइए, गोल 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 मुंडी को घुमाइए, फिर क्या होगा, हाँ एकदम वापस रीसेट हो जाएगा। जैसे मोबाइल काम नहीं करता है, जैसे हमारा मोबाइल नहीं चलता है, मोबाइल नहीं चलता है तो क्या करते हैं, रीस्टार्ट कर देते हैं, रीस्टार्ट कर देते हैं। तो हमारा ये दिमाग क्या है, ये भी एक सिस्टम है भैया, काम करना बंद कर दिया है, नहीं समझ में आ रहा है, कैचिंग पावर खत्म हो गया है, तो एक बार मुंडी को घुमाइए, थोड़ा मुंडी घुमाइए, ऐसे थोड़ा करिए, मुंडी को दो तीन बार घुमाएंगे, रीस्टार्ट हो जाएगा, फिर से सब समझ में आने लगेगा, ठीक है। बैठे बैठे कर सकते हो, कहीं उठकर जाने की जरूरत नहीं है, कहीं उठकर जाने की जरूरत नहीं है, बैठे बैठे कर सकते हो। तो बिल्कुल सही है ना। देखो भैया, इसमें जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो रहा है, इसमें प्रोड्यूस मैग्नेटिक फील्ड का एन गुना ज्यादा है। कैसे? देखो अगर हम बात करें सारे कॉइल्स में, सारे कॉइल्स में जो करंट फ्लो हो रहा है वो सेम डायरेक्शन में हो रहा है, यानी direction of current, जो डायरेक्शन ऑफ करंट है वो सभी कॉइल में सेम है। डायरेक्शन ऑफ करंट क्या है? सेम है। सारे कॉइल में सेम डायरेक्शन में करंट फ्लो हो रहा है, तो उसकी वजह से क्या होगा, इसके द्वारा प्रोड्यूस मैग्नेटिक फील्ड B1, इसके द्वारा प्रोड्यूस मैग्नेटिक फील्ड, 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 सब क्या होगा, एड ऑन होता रहेगा ना, एड ऑन होता रहेगा, एड ऑन होता रहेगा, तो क्या हो जाएगा, एन टर्न्स के बराबर होगा, एन टर्न्स के बराबर होगा। क्लियर है? समझ में आ गया? सब घुमा लिए, सर घुमा लिए, अब समझ में आ रहा है? रीस्टार्ट हो गया क्या? रीस्टार्ट हुआ? रीस्टार्ट हो गया कि नहीं? रीस्टार्ट हुआ कि नहीं? जल्दी से बताना, रीस्टार्ट हुआ ना? As the direction of current flowing in each turns of the coil is same, so the direction of magnetic field produced by each turns is also the same, and the magnetic field produced by each turns will therefore get added up to give the magnetic field produced by a coil of n turns. Hence, magnetic field produced by a coil of n turns is equals to n times the magnetic field produced by the coil having single turn. वही magnetic field produced by a coil of n turns is equals to magnetic field produced by a coil of single turn into n. ठीक है, क्लियर है? ये सब ऐड हो जाएगा, ये सब ऐड हो जाएगा, ये सब ऐड हो जाएगा। समझ में आ गया? समझ में आ गया? हाँ, तो भैया आपने सर घुमा लिया है, रीस्टार्ट हो चुके हैं। लव फ्रॉम हिमाचल, है ना, लव फ्रॉम हिमाचल। हिमाचल में ढेर सारा, हिमाचल को भाई सभी लोगों को ढेर सारा प्यार, ढेर सारा प्यार। बस आधा घंटा, आधा घंटा और हमको दे दीजिए अपने जीवन का, हम चाहते हैं। What are permanent magnet and electromagnet, बताइए। परमानेंट मैग्नेट एंड इलेक्ट्रोमैग्नेट क्या होते हैं और दोनों के दो यूजेस बताते हैं। तो परमानेंट मैग्नेट एंड इलेक्ट्रोमैग्नेट क्या होते हैं? चमक गया भैया, चमक गया, चमक गया, चमक गया, चमक गया, सबको चमक गया, सबको चमक गया। ठीक है, चलो परमानेंट मैग्नेट, परमानेंट मैग्नेट में पोलैरिटी फिक्स्ड होती है। नॉर्थ पोल जहां पर है वहीं रहेगा, साउथ पोल जहां पर है वहीं रहेगा, पोलैरिटी फिक्स्ड रहेगी। इलेक्ट्रोमैग्नेट की पोलैरिटी हम चेंज कर सकते हैं करंट की डायरेक्शन चेंज करके। परमानेंट मैग्नेट का स्ट्रेंथ फिक्स्ड है, उसे बदल नहीं सकते। इलेक्ट्रोमैग्नेट की स्ट्रेंथ को हम बदल सकते हैं according to our requirement, current की वैल्यू को चेंज करके। ठीक है, तो permanent magnet has fixed north and south pole, strength of magnetic field of a permanent magnet can not be change. वहीं अगर हम बात करें इलेक्ट्रोमैग्नेट की, तो हम इलेक्ट्रोमैग्नेट में एक सॉफ्ट आयरन रॉड को प्लेस करके करंट कैरिंग कंडक्टर, एक सोलेनॉइड है, एक सोलेनॉइड के अंदर हमने सॉफ्ट आयरन कोर को प्लेस किया तो वो इलेक्ट्रोमैग्नेट बन जाएगा। और हम मैग्नेटिक फील्ड जो है इलेक्ट्रोमैग्नेट की बढ़ा सकते हैं और घटा भी सकते हैं बाय इंक्रीजिंग और decreasing the current in the solenoid. यानी हम इसकी स्ट्रेंथ को जब चाहे अपने हिसाब से बढ़ा सकते हैं, अपने हिसाब से घटा सकते हैं। जो पोलैरिटी होती है इलेक्ट्रोमैग्नेट की वो भी चेंज हो सकती है by changing the direction of current. Current की डायरेक्शन बदलिए, पोलैरिटी को बदल दीजिए। परमानेंट मैग्नेट का यूज किया जाता है लाउड स्पीकर्स में एंड सिंपल इलेक्ट्रिक मोटर्स में। वहीं अगर बात करें इलेक्ट्रोमैग्नेट की तो उसका यूज किया जाता है इलेक्ट्रिक बेल में, इलेक्ट्रिक हॉर्न्स में एंड टेलीविजन में इलेक्ट्रोमैग्नेट का यूज किया जाता है।
ठीक है, क्लियर है, क्लियर है। इलेक्ट्रोमैग्नेट का यूज हम electric bell, electric horn, television में कर सकते हैं, परमानेंट का हम यूज कर सकते हैं लाउड स्पीकर में एंड सिंपल इलेक्ट्रिक मोटर में। तो ये हो जाएगा आंसर। ये देखो, अब यहां से अब खत्म हो रहे हैं, यहां से सवाल अब खत्म हो रहे हैं, यहां से सवाल खत्म हो रहे हैं। अब गिन के आपके आठ सवाल बचे हैं, आठ सवाल बचे हैं, आठ सवाल बचे हैं, आठ सवाल बचे हैं, सिर्फ आठ सवाल बचे हैं। दस बज के उनतीस मिनट हो रहा है, सवा ग्यारह बजे आपको छुट्टी मिल जाएगी, फिर आपको फिजिक्स पढ़ने की जरूरत नहीं है कक्षा टेंथ में बोर्ड के लिए। ठीक है, ठीक है, चलिए तो भैया ये आ गया सवाल। Current time graph for two different source are shown in the following diagram. Now answer the following question. Clear है, क्लियर है। ये दो हमको डायग्राम दिख रहे हैं, अब फॉलोइंग क्वेश्चंस का आंसर हमको बताना है, पर उससे पहले हम चाह रहे हैं कि आप लोगों को थोड़ा सा, थोड़ा सा, थोड़ा एनर्जी दिया जाए, थोड़ा मोटिवेट किया जाए, थोड़ा एनर्जी दिया जाए, थोड़ा मोटिवेट किया जाए। सुनिएगा जरा ध्यान से, सुनिएगा जरा ध्यान से। खोल दे पंख मेरे कहता है परिंदा, खोल दे पंख मेरे कहता है परिंदा, अभी और उड़ान बाकी है, जमीन नहीं है मंजिल मेरी, जमीन नहीं है मंजिल मेरी, अभी तो पूरा आसमान बाकी है। तो अभी पूरे आसमान पर कब्जा करना है आप सभी लोगों को। आप भी वही परिंदे हैं जिन्होंने उड़ान भर दी है। इनमें से बहुत सारे उड़ानियंस हैं, आप भी हैं, बोर्ड बूस्टर से पढ़े हैं, कुछ नए लोग हैं। तो भैया आप लोगों को भी उड़ान भरना है, ऊर्जा है, समय है, भरिए, कोई रोक नहीं है। पहला सवाल कह रहा है name the type of current shown by the graph A and B. Graph A में कौन सा करंट फ्लो हो रहा है? तो भैया ग्राफ ए में डीसी एंड ग्राफ बी में एसी, ये एसी है। तो पहला, अरे रे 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 रे, ये क्या हो गया, ये क्या हो गया, ये हो गया। Name any two source of the current shown by the graph A and B. इनके क्या सोर्स हो सकते हैं? तो भैया इसका सोर्स हो जाएगा आपका सेल, बैटरी। इसका सोर्स बताओ, इसका सोर्स बताओ, इसका सोर्स बताओ, इसका सोर्स क्या होगा, इसका सोर्स क्या होगा? अरे इसका सोर्स हो जाएगा डीसी मोटर, अरे DC generator, sorry AC generator. एक और सोर्स बताओ इसका, household supply transformer, household supply transformer, household supply transformer, है ना, हाउस होल्ड सप्लाई। ठीक है, बिल्कुल सही जवाब है, बिल्कुल सही जवाब है आपका। क्या कह रहे हैं आपका हाउस होल्ड सप्लाई जो है ट्रांसफार्मर कह दीजिए, What is the frequency in the case B? B वाले केस में फ्रीक्वेंसी कितनी है? बी वाले केस में फ्रीक्वेंसी कितनी है? तो देखिए ओ से स्टार्ट कर रहा है और कंप्लीट एक साइकिल यहां पर खत्म हो रहा है। ओ से स्टार्ट करके यहां पर एक साइकिल कंप्लीट हो रहा है और एक साइकिल कंप्लीट करने में जो समय लग रहा है वो 0.02 सेकंड है, यानी एक साइकिल कंप्लीट करने में जो टाइम लग रहा है 0.02 सेकंड है। एक साइकिल कंप्लीट करने में इतना समय लग रहा है। और बच्चा पार्टी जो फ्रीक्वेंसी और टाइम में रिलेशन होता है वो होता है वन अपॉन टी, यानी one upon zero point zero two. इसको सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा 50 हर्ट्ज, यानी जो फ्रीक्वेंसी होगी, फ्रीक्वेंसी होगी वो कितनी है? वो है 50 हर्ट्ज, वो है 50 हर्ट्ज। क्लियर है? क्लियर है। अगला सवाल, write two difference between the current shown by the graph A and B, यानी आपको डीसी और एसी ग्राफ में दो डिफरेंस बताने हैं। डीसी एंड एसी ग्राफ में दो डिफरेंस बताने हैं। चलिए वो दो डिफरेंस बता देता हूं। पहले तो भाई ये जो लिखा था वो देखो, पहले में डीसी दूसरे में एसी। ये रहा ड्राई सेल और इसका हो गया एसी जनरेटर। ये क्या हो गया आपका, ये रहा 50 हर्ट्ज। अब दो डिफरेंस, दो डिफरेंस एसी एंड डीसी, दो डिफरेंस एसी एंड डीसी जरा देखो। तो the magnitude of direct current is constant and the flow in only one direction, direction नहीं बदलता है। यहां पर एसी करंट का जो मैग्नीट्यूड है change may change with time and the direction of alternating current reverse periodically, यानी पीरियोडिकली इसका जो डायरेक्शन है बदलता रहता है। Direct current can not be used for large scale supply of electricity for household purposes, यानी घरों में हम डायरेक्ट करंट का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, पर अल्टरनेटिंग करंट का इस्तेमाल हम अपने घरों में करते हैं अपने इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस जैसे इलेक्ट्रिक बल्ब, जैसे electric heater, electric iron, refrigerator को चलाने के लिए। जो फ्रीक्वेंसी होती है डायरेक्ट करंट की वो जीरो होती है क्योंकि ये डायरेक्शन चेंज नहीं करता है। वहीं अगर बात करें हम अल्टरनेटिंग करंट की तो उसकी फ्रीक्वेंसी 50 होती है, उसकी फ्रीक्वेंसी 50 होती है। तो ये हो गया आपका डिफरेंस, ये हो गया आपका डिफरेंस। अगला सवाल आ गया, अगला सवाल जो कि कह रहा है define a solenoid and compare the magnetic field produced by a solenoid with a bar magnet. Solenoid की डेफिनेशन फटाफट परिभाषा आ जानी चाहिए। सोलेनॉइड की डेफिनेशन लिख दीजिए, लिख दीजिए भैया, बालक बालिकाओं, बालक बालिकाओं जल्दी से लिख दीजिए, सोलेनॉइड की डेफिनेशन लिख दीजिए, सोलेनॉइड की डेफिनेशन लिख दो भैया, सोलेनॉइड की डेफिनेशन लिख दो, सोलेनॉइड की डेफिनेशन लिख दो। ये रहा एक सोलेनॉइड, ये रहा एक बार मैग्नेट, ये रहा एक बार मैग्नेट। अगर हम बात करें बार मैग्नेट के अराउंड मैग्नेटिक फील्ड की, तो बार मैग्नेट के अराउंड जो मैग्नेटिक फील्ड होता है वो ये होता है। बार मैग्नेट के अराउंड जो मैग्नेटिक फील्ड होता है वो ये होता है, north pole to south pole, north pole to south pole. और अगर हम बात करें, अगर हम बात करें यहां पर अगर हम बात करें सोलेनॉइड के अराउंड, तो इस सोलेनॉइड के अराउंड भी जो मैग्नेटिक फील्ड होगा वो यही होगा। ये आपका यहाँ पर साउथ पोल हो जाएगा, क्योंकि करंट जहाँ से एंटर करता है वो साउथ पोल होता है। ये आपका नॉर्थ पोल हो जाएगा, ठीक है, ठीक है। Coils of cap, coils of copper having n circular turn, coils of copper having n circular turns is known as, coils of cop-, copper having n circular turns is known as solenoid. और जो बार मैग्नेट एंड सोलेनॉइड होता है उनके अराउंड जो मैग्नेटिक फील्ड होता है वो सिमिलर होता है, सिमिलर होता है, ठीक है। बिल्कुल सही जवाब, सब लोग एकदम सही जवाब कह रहे हैं। और आप सभी को दिल से, दिल से दुआएँ निकल रही हैं कि भाई इतनी देर से बैठे हो, इतनी देर से बैठे हो, ग्यारह घंटे इलेवन आवर्स से बैठे हो, और अभी भी आपके अंदर वो जोश है, अभी भी आपके अंदर वो ऊर्जा है, अभी भी आपके अंदर ऊर्जा है। यानी आप लोग पक्की बात है भाई, कुछ तो करोगे जीवन में, कुछ तो करोगे, इतनी बात तो पक्की है। इतना अगर आप लोग मेहनत कर रहे हो तो भगवान देख रहा है, लेके जाएगा आपको कहीं ना कहीं अच्छी जगह, है ना। गलत काम नहीं करना है। A coil of many circular turns of wire wrapped in a shape of cylinder is called a solenoid, है ना। और जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस होती हैं वो very similar to bar magnet होती हैं। एक सोलेनॉइड से जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस होती हैं वो बार मैग्नेट के बराबर होती हैं, ठीक है। इसका एक एंड नॉर्थ पोल की तरह, वहीं दूसरा एंड साउथ पोल की तरह वर्क करता है। And the magnetic field produced by a long solenoid has all the properties of a field produced by a bar magnet. यानी एक लॉन्ग सोलेनॉइड की जो प्रॉपर्टीज होती हैं मैग्नेटिक फील्ड की वो सिमिलर होती हैं बार मैग्नेट की तरह, बार मैग्नेट की तरह होती हैं, ठीक है, ठीक है। चलो अगला सवाल, give a note on magnetism in human being. हाँ भैया, हाँ भैया, हाँ भैया, यानी बात कर रहा है कि क्या हमारी बॉडी भी मैग्नेटिज्म, मैग्नेटिज्म, अच्छा थोड़ा वॉल्यूम स्लो कर लेते हैं, वॉल्यूम स्लो कर लिए। हाउस द जोश, हमको एक बच्चे ने कह दिया है वॉल्यूम स्लो कर लीजिए, तो हम वॉल्यूम स्लो कर लिए हैं। हमारा जोश तो अब इतना ही बच गया है, वॉल्यूम स्लो कर लिए हैं, बच्चा कह रहा है हमको। विजाग से हैं हम, विजाग में एक बार आए हैं, वहां पर एक बीच है और उस बीच पे मैं गया हूं। नहीं थके कहाँ है भाई, आपको लग रहा है क्या थके हैं? आप लोग बताइए, आपको लग रहा है हम थके हैं? हमारी आवाज से, हमारे चेहरे से कहीं से लग रहा है अगर थके हैं तो बता दीजिए, ठीक है। देखो सवाल कह रहा है give a note on magnetism in human being, यानी ह्यूमन बींग्स के अंदर भी मैग्नेटिज्म होता है, इस पर आपको लिखना है। ये आपसे कॉम्पिटेंसी बेस्ड सवाल पूछा जा सकता है, कॉम्पिटेंसी बेस्ड सवाल पूछा जा सकता है। तो भैया देखिए, हमारी बॉडी के अंदर भी क्या होता है, आयंस का फ्लो होता है, हमारी बॉडी के अंदर भी आयंस का फ्लो होता है, यानी whenever there is an electric current there is a magnetic field. ऐसा कहा था हंस क्रिश्चियन ओर्स्टेड ने कि जहाँ कहीं भी एक इलेक्ट्रिक करंट होगा वहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड होगा, ठीक है।
Even the extremely weak ion current that travels along the nerve cells in our body produce magnetic field. यानी हमारी बॉडी के नर्व सेल्स में भी क्या होते हैं, आयंस मूव करते हैं। हमारी बॉडी के नर्व सेल्स में आयंस मूव करते हैं और उन आयंस के मूवमेंट के कारण भी मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होता है। उन आयंस के मूवमेंट के कारण भी मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होता है, ठीक है। अब जब कभी भी हम कुछ टच करने का ट्राई करते हैं, जब कभी भी हम कुछ टच करने का ट्राई करते हैं तो हमारी जो नर्व्स होती हैं वो इलेक्ट्रिक इंपल्स कैरी करती हैं हमारे मसल्स के थ्रू। यानी जब कभी भी मैं अगर किसी चीज को टच करना चाहूं तो जो मेरी वो क्या है, मेरी जो है नर्व्स हैं, नर्व्स क्या करेंगे, इलेक्ट्रिक इंपल्स कैरी करती हैं मेरे मसल्स के थ्रू, यानी मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो रहा है क्योंकि आयंस मूव कर रहे हैं, आयंस मूव कर रहे हैं, ठीक है, हाँ भैया। And these impulse create a temporary magnetic field, और ये जो इंपल्स हैं ये टेम्पररी मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट करती हैं, और these fields are about one billionth as weak as the earth magnetic field. बहुत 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 ज्यादा छोटी होती हैं पर होती हैं, बहुत ज्यादा छोटी होती हैं पर होती हैं, मैग्नेटिक फील्ड होती हैं। और हमारी बॉडी में दो मेन ऑर्गन होते हैं जहां पर मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होता है, यानी कुछ सिग्निफिकेंट अमाउंट में मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होता है, जैसे कि एक हमारा दिल जो कि आप लोगों पर चला गया है, और एक हमारा दिमाग जो कि आपका दिमाग जो कि काम नहीं कर रहा है। एक हमारा दिल जो कि आप लोगों के ऊपर चला गया है, और एक आपका दिमाग जो कि अब धीरे धीरे काम करना बंद कर दिया है, ठीक है। अरे नोट्स कहां मिलेगा? नोट्स मिलेगा आपको pw ऐप पर, नोट्स मिलेगा pw ऐप पर। तो ये दिल हमारा है जो आप लोगों के ऊपर है, दिमाग आपका है जो कि अब नहीं चल रहा है, काम करना बंद कर दिया है, ठीक है। तो ये होता है ह्यूमन के अंदर मैग्नेटिक फील्ड का काम। What is mean by earthing? Why should the electrical appliances be earth? Earthing का मतलब क्या होता है? अर्थिंग का मतलब होता है बच्चों, देखो अभी हमने क्या खरीद लिया, एक बड़ा सा फ्रिज खरीद लिया, बहुत सारा पैसा मिला तो हमने एक बड़ा सा फ्रिज खरीद लिया, और ये हमारे घर का सप्लाई है, सप्लाई है, करंट आ रहा है, यहां से करंट आ रहा है, ये फ्रिज खरीद लिया हमने, क्या बोलते हैं इसको, फ्रिज बोलते हैं। अब फ्रिज खरीद लिया, चूंकि महंगा वाला फ्रिज है भाई, महंगा वाला फ्रिज है तो ये क्या है, मेटल बॉडी का है, महंगा वाला फ्रिज है, मेटल बॉडी का है, मेटल बॉडी का है। अब क्या हो जाए कि कभी सर्किट ब्रेक हो जाए, सर्किट ब्रेक हो जाए तो करंट का लीकेज होने लगेगा, सर्किट ब्रेक हो जाए तो करंट का लीकेज होने लगेगा, और अगर करंट का लीकेज होने लगा तो गड़बड़ हो जाएगी, गड़बड़ हो जाएगी। करंट का लीकेज होने लगा और जो वायर है वो टूट के इस मेटल बॉडी के कांटेक्ट में आ गया, जो वायर है टूट के इस फ्रिज के मेटल बॉडी के कांटेक्ट में आ गया, तो हम जाएंगे पानी पीने की, भैया ठंडा पानी पिएंगे। हम गए और हम गए एकदम ताव में गए, बढ़िया एकदम गए, और जाके हमने अपना मेटल वाला फ्रिज खोला।
अच्छे आदमी थे, अच्छे आदमी थे। गड़बड़ हो सकती है, गड़बड़ हो सकती है भैया, क्योंकि करंट का लीकेज हो रहा है, मेटल बॉडी है, डायरेक्ट कांटेक्ट में आए तो शॉक लग सकता है, इलेक्ट्रिक शॉक लग सकता है। तो उस इलेक्ट्रिक शॉक से बचाने के लिए क्या किया जाता है, उस इलेक्ट्रिक शॉक से बचाने के लिए जो भी हमारे घरों में मेटल वाले, मेटल वाले क्या होते हैं, जो भी हमारे घरों में मेटल वाले वायर्स, मेटल वाले इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस होते हैं, उनको क्या किया जाता है, एक वायर से कनेक्ट कर दिया जाता है, जिस वायर का रेजिस्टेंस बहुत ही ज्यादा कम होता है, यानी एक लो रेजिस्टेंस, एक लो रेजिस्टेंस वायर से कनेक्ट कर दिया जाता है। और ये लो, लो रेजिस्टेंस वायर क्या, क्या करता है, ये लो रेजिस्टेंस वायर क्या करता है, एक इजी पाथ प्रोवाइड करता है for the leakage of current, ताकि ये लीकेज जो हो रहा है करंट का वो आसानी से कहां पर चला जाए, ग्राउंड में चला जाए, कहां पर चला जाए, अर्थ में चला जाए, अर्थ में चला जाए। Because potential जो होता है अर्थ का वो कितना होता है, जीरो होता है। पोटेंशियल कितना होता है अर्थ का, जीरो होता है। तो ये करंट डायरेक्टली यहां पर चला जाए, लीकेज जो हो रहा है डायरेक्टली चला जाए, और हम अब जाके आराम से बॉटल खोलें, फ्रिज खोलें और पानी पिएं और रहें। ठीक है, समझे, समझ गए? तो ये होता है फंडा, जो भी लीकेज हो रहा है उस लीकेज करंट को अर्थ में पहुंचाने का एक सिंपल सा आ, काम करता है। यानी the metal body of appliances like fridge, cooler, mixer etcetera are connected to an earth wire so that any leakage of current to the body of appliances goes to the earth and does not give electrical shock, and this is called earthing, and it is used as a safety measure in the order to prevent electric shock to the user. Electric shock, ठीक है। अरे नहीं लीला जोशी कैसे सो जाए बेटा, आप लोग का एग्जाम है, हमको नींद नहीं आएगा ना। आप लोग का एग्जाम है, आप लोग बिना पढ़ाए नहीं सो सकते हैं, जब तक पूरा खत्म नहीं होगा तब तक नींद नहीं आएगी। चलिए अगला सवाल, explain why two magnetic field lines of force do not cross each other. दो मैग्नेटिक फील्ड लाइन एक दूसरे को कभी क्रॉस क्यों नहीं करती है? क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस के किसी भी एक पॉइंट पर हम जब कोई टेंजेंट ड्रॉ करते हैं, हम मैग्नेटिक लाइन, जो मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्स होती है उसके किसी भी पॉइंट पर, ये क्या है, magnetic, magnetic line of force, magnetic line of force के किसी भी पॉइंट पर हम टेंजेंट ड्रॉ करते हैं तो वो टेंजेंट क्या देता है, वो टेंजेंट हमें उस पॉइंट पर, उस पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन बताता है। वो टेंजेंट हमें उस पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन देता है। अब क्या हो रहा है, दो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रही हैं, इंटरसेक्ट कर रही हैं, तो इस पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन पर, इस पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन पर क्या होगा बच्चों, इस पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन पर जब हम टेंजेंट ड्रॉ करेंगे, जब इस पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन पर हम टेंजेंट ड्रॉ करेंगे तो यहां पर जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हैं, जो मैग्नेटिक फील्ड है इस पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन पर जो मैग्नेटिक फील्ड है उसकी, उसकी दो डायरेक्शन हो जाएंगी। मैग्नेटिक फील्ड की दो डायरेक्शन हो जाएंगी इस पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन पर, जो कि क्या है, इम्पॉसिबल है, जो कि इम्पॉसिबल है। और इसी वजह से two magnetic field lines never intersect each other, two magnetic field lines never intersect each other. विकल्प, विकल्प मेरे भाई कैसे हो, ठीक है, क्लियर है? क्योंकि अगर कहीं पर दो मैग्नेटिक फील्ड लाइन इंटरसेक्ट करती हैं तो उस पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन पर मैग्नेटिक फील्ड की दो डायरेक्शन है जो कि इंपॉसिबल है, वो हो नहीं सकता है, वो हो नहीं सकता है, ठीक है। तो देखो क्या कह रहा है, वही कह रहा है जो हमने बताया है, कुछ अलग नहीं कहेगा। The magnetic line of force do not intersect one another due to the fact that the resultant force on the north pole at any point can be only in one direction. But if the two magnetic field lines of force intersect one another, then the resultant force on the north pole placed at the point of intersection will be along direction which is not possible. ठीक है, अगला सवाल, What type of core should be put inside a current carrying solenoid to make an electromagnet? बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल है, जल्दी से एक आंसर बताओ। हमसे पूछ रहा है कि किस टाइप के, किस टाइप के कोर मटेरियल को, किस टाइप के कोर मटेरियल को सोलेनॉइड के अंदर रखना चाहिए जिससे कि इलेक्ट्रोमैग्नेट बन जाए। किस टाइप के कोर मटेरियल को सोलेनॉइड के अंदर रखना चाहिए जिससे कि इलेक्ट्रोमैग्नेट बन जाए। यहां पर जो कोर मटेरियल रखाएगा वो कोर मटेरियल कौन सा होना चाहिए, ये हमसे पूछ रहा है कि ये कोर मटेरियल कौन सा होना चाहिए। सॉफ्ट आयरन, बिल्कुल सही जवाब है, बिल्कुल सही जवाब है। सॉफ्ट आयरन को अगर हम रखेंगे इस सोलेनॉइड के अंदर तो ये इलेक्ट्रोमैग्नेट बन जाएगा। और इसकी सबसे खास बात यह होती है बच्चों कि जैसे ही करंट फ्लो होना बंद होगा ये सॉफ्ट आयरन वापस से क्या हो जाएगा, डी इलेक्ट्रोमैग्नेटाइज हो जाएगा। यानी इसके अंदर जो मैग्नेटिक प्रॉपर्टी आई थी वो वापस से धीरे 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 विथ टाइम खत्म हो जाएगी। इसी वजह से ये सबसे बेस्ट होता है इलेक्ट्रोमैग्नेट बनाने के लिए कि जितनी देर तक करंट फ्लो करवाओगे वो मैग्नेट की तरह बिहेव करेगा, पर जैसे ही करंट फ्लो होना बंद होगा उसकी मैग्नेटिक प्रॉपर्टी समय के साथ धीरे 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 कम हो जाएगी। क्लियर है, समझ में आ गया है? तो देखो, a soft iron core is placed inside a solenoid to make an electromagnet, and when a soft iron core is placed inside a solenoid, then the strength of magnetic field becomes very large because the iron cores get magnetized by the induction, and this combination of solenoid and soft iron cores is called an electromagnet. Okay, okay, buddies, clear है? Distinguish between a bar magnet and electromagnet, बहुत सिंपल है। आपको एक बार मैग्नेट एंड इलेक्ट्रोमैग्नेट के बीच में अंतर बताना है। देखिए यहां पर लिखा हुआ है, क्या लिखा है? A bar magnet is a permanent magnet, it produce a comparatively weak force of attraction.
The strength of magnet can not be change, यानी बार मैग्नेट की स्ट्रेंथ को हम बदल नहीं सकते हैं। The polarity of a bar magnet is fixed, हम उसकी पोलैरिटी को भी नहीं बदल सकते हैं। पर वहीं अगर बात करें हम इलेक्ट्रोमैग्नेट की, अगर हम बात करें इलेक्ट्रोमैग्नेट की तो वो एक टेम्पररी मैग्नेट होता है, वो वेरी स्ट्रांग मैग्नेट होता है। हम क्या कर सकते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेट के हम स्ट्रेंथ को चेंज कर सकते हैं, इसके स्ट्रेंथ को हम चेंज कर सकते हैं, इसकी स्ट्रेंथ को चेंज नहीं कर सकते हैं। हम क्या कर सकते हैं, इसकी पोलैरिटी को भी चेंज कर सकते हैं। Polarity of an electromagnet can be change by changing the direction. तो ये डिफरेंस हो गए आपके परमानेंट एंड इलेक्ट्रोमैग्नेट में। ठीक है, नींद आ रही है तो एक बार फिर से वही ये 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 सर को ऐसे गोल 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 घुमाना है, गोल गोल घुमाना है। ठीक है, ऐसा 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 ऐसा, उठ जा उठ जा उठ जा छोटू, उठ जा छोटू, छोटू उठ जा उठ जा उठ जा उठ जा, थोड़ा देर बचाए, थोड़ा देर बचाए, थोड़ा देर बचाए। हाँ, आपका जोश देख के जोश आ रहा है, बिल्कुल भैया, हाँ है ना, आपका जोश देख के जोश आ रहा है, जोश कम नहीं होना चाहिए। अगर जोश में हमारे थोड़ी भी गिरावट हो तो बिल्कुल मत पढ़ना, सो जाना। अगर हमारे जोश में हमारी एनर्जी में थोड़ा सा भी गिरावट दिखे तो मत पढ़ना, जाके सो जाना। पर अगर वही बरकरार दिखे तो पढ़ते रहना, हमारे लिए पढ़ लो, अपने लिए नहीं तो हमारे लिए तो पढ़ लो भैया कि सर जी पढ़ा रहे हैं वही सेम जोश के साथ जिससे शुरुआत की थी, अभी भी वही है, तो पढ़ लो। What is fuse wire made of? Why is fuse wire made of tin, lead alloy and not copper? Fuse wire, fuse wire जो कि एक सेफ्टी डिवाइस होता है, जो कि सेफ्टी डिवाइस होता है, और वो क्या करता है, वो हमारे घरों में होने वाले शॉर्ट सर्किट से हमें बचाता है। अब कह रहा है बच्चों कि टिन लेड एलॉय का फ्यूज वायर बनाते हैं, कॉपर का क्यों नहीं बनाते हैं? तो रीजन ये है कि copper is a good conductor, copper is a good conductor होता है, और गुड कंडक्टर होने की वजह से इसका रेजिस्टेंस कम है, इसका रेजिस्टेंस कम है, इसका रेजिस्टेंस जो होता है वो लो होता है, और रेजिस्टेंस लो होता है, और साथ ही साथ इसका मेल्टिंग पॉइंट जो है वो हाई होता है। तो कॉपर का जो मेल्टिंग पॉइंट है वो हाई होता है। तो भैया हाई मेल्टिंग पॉइंट होगा तो इसको पिघलने के लिए ज्यादा तेज गर्म होना पड़ेगा। पता चला ये जब तक पिघल रहा है तब तक जो फ्रिज है वो टैं बोल गया। पता चला ये जब तक पिघल रहा है कॉपर वायर तब तक कूलर भैया टैं बोल गए। पता चला ये पिघल रहा है तब तक टीवी खराब हो गई। तो इसलिए कॉपर वायर का नहीं बनाया जाता है फ्यूज वायर, टिन लेड का बनाते हैं, क्योंकि इसका मेल्टिंग पॉइंट कम होता है, ये जल्दी पिघल के और इलेक्ट्रिक सर्किट को बचा लेता है। ठीक है, तो ये देखिए ये आपका मेल्टिंग पॉइंट जो है इसका बहुत हाई होता है as compare to tin and lead. A fuse wire is made of tin and alloy because it has low melting point, ठीक है, so that it may melt easily, whereas a copper wire cannot be used as a fuse wire because it has a high melting point and due to which it will not melt easily when a short circuit take place. तो पता चला वो पिघलना बाकी सब पिघल गया, वो पिघला नहीं बाकी सब पिघल गया। ठीक है, अगला सवाल, draw systematic diagram of common domestic circuit showing provision of earth wire. चार सवाल, चार सवाल, चार सवाल। पोलैरिटी का मतलब क्या होता है? पोलैरिटी का मतलब ये होता है बच्चा पार्टी, पोलैरिटी का मतलब है पोल्स, ये नॉर्थ पोल, ये साउथ पोल, तो ये पोलैरिटी कहलाता है, ये पोलैरिटी कहलाता है नॉर्थ एंड साउथ पोल। हमको एक सिस्टमेटिक डायग्राम दिखाना है, एक सिस्टमेटिक डायग्राम दिखाना है जिसमें अर्थ वायर हो, मेन फ्यूज हो, इलेक्ट्रिक मीटर हो एंड डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स हो। यानी हमको क्या दिखाना है? हमको दिखाना है बच्चा डोमेस्टिक इलेक्ट्रिक सर्किट, हमको दिखाना है domestic electric, electric circuit, domestic electric circuit. और उसके बाद हमको बताना है शॉर्ट सर्किट एंड ओवरलोडिंग क्या होता है। शॉर्ट सर्किट एंड ओवरलोडिंग क्या होता है ये हमको बताना है। भानुप्रिया जी देखिए जरा ध्यान से, तो देखो ये बता दिए। देखो भैया हमारे घरों में, हमारे घरों में दो वायर आ रहे हैं बाहर से, एक तो लाइव वायर लाल कलर का, आ, ये रहा लाइव वायर, ये रहा लाइव वायर, एक आ रहा है न्यूट्रल वायर, एक लाइव वायर एक न्यूट्रल वायर। अब जरा ध्यान से देखो, ये जरा ध्यान से देखो, ध्यान से देखोगे तो इसके बेस पर जो कॉम्पिटेंसी बेस्ड वाला सवाल है वो बन जाएगा, वो सवाल बन जाएगा। देखो लाइव वायर से फ्यूज को जोड़ा जाता है, हमेशा हमेशा फ्यूज को लाइव वायर से जोड़ेंगे ताकि ये जल जाए और लाइव वायर में ही करंट आता है तो करंट फ्लो होना बन जाए, बंद हो जाए। जैसे ही ये जलेगा सर्किट ब्रेक हो जाएगा, करंट आगे जाएगा ही नहीं। Live wire neutral wire, live wire से फ्यूज जोड़ा, वो आगे गए तो हमारे घरों में जो मीटर होता है, बिजली बिल बहुत सारा भरना पड़ता है, बिजली बिल जो होता है, बिजली बिल भरना होता है, वहां पर मीटर से जुड़ा होता है। फिर उसके बाद आगे जाते हैं तो डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स होता है और यहां से जितने भी हमारे घरों में डिवाइसेस होते हैं सब में क्या होता है, सब में वो करंट चला जाता है। ये भैया बल्ब लग गया, ये आपका सॉकेट हो गया, दुनिया भर की चीजें हैं, फैन है, सब में लगा दिया। फिर उन सारे इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस से हम अर्थ वायर को कनेक्ट कर देते हैं। देखो अर्थ वायर बल्ब से कनेक्ट है, अर्थ वायर फैन से कनेक्ट है, सबसे अर्थ वायर को हम कनेक्ट कर देते हैं ताकि जब करंट का लीकेज हो तो वो करंट का लीकेज सीधे कहां चला जाए, वो करंट का लीकेज अर्थ में चला जाए। एक इजी पाथ प्रोवाइड करता है अर्थिंग वायर और हमको इलेक्ट्रिक शॉक ना लगे। ये होता है डोमेस्टिक इलेक्ट्रिक सर्किट। आप लोग कह रहे हैं सर बना के बता दीजिए, चलिए बना के बताता हूं। देखो बना के बताता हूं, ठीक है। आप लोग ने कहा भाई और हम काहे नहीं करेंगे, आपने कहा और हम क्यों नहीं करेंगे।
देखो जरा ध्यान से, ध्यान से देखो, बना रहे हैं, कुछ नहीं कह रहे, बहुत सिंपल है, बहुत ही सिंपल है, बहुत ही सिंपल है। ये देखो, देखो जरा ध्यान से, ये क्या है आपका लाइव वायर है, ये है आपका न्यूट्रल वायर, ठीक है भैया। इधर क्या, ठीक है, live wire neutral wire, live wire neutral wire. फिर यहां पर यह है आपका फ्यूज, इलेक्ट्रिक फ्यूज, यह है आपका मीटर, इलेक्ट्रिक मीटर, यह है आपका डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स, डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स। 20 मिनट और लगेंगे, 20 मिनट, सिर्फ 20 मिनट, सिर्फ 20 मिनट लगेंगे, ठीक है। फिर यहां पर हमने एक बल्ब कनेक्ट कर दिया, ठीक है, ये एक बल्ब कनेक्ट कर दिया। फिर यहां पर हमने एक फैन कनेक्ट कर दिया। ये समझ रहे हो ना, इसका मतलब ये दोनों एक दूसरे को टच नहीं कर रहे हैं, ये दोनों एक दूसरे को टच नहीं कर रहे हैं, ये दोनों एक दूसरे को टच नहीं कर रहे हैं। अब इसके अलावा क्या होता है, इसके अलावा एक और वायर आता है, एक और वायर आता है जो कि, जो कि ऐसे चला जाता है, वो इससे भी कनेक्टेड होता है, वो इससे भी कनेक्टेड होता है, और ये आगे सर्किट में और चला जाता है, ठीक है। और ये जो वायर है ये कहाँ होता है, अर्थ के अंदर बरिड होता है, ये अर्थ के अंदर बरिड होता है, ये अर्थ के अंदर बरिड होता है। तो ये हो गया आपका, ये हो गया आपका कौन सा, ये हो गया आपका अर्थिंग, अर्थ वायर।
ये देखो कुछ इस प्रकार का, कुछ इस प्रकार का, इस प्रकार का आपका होता है इलेक्ट्रिक सर्किट। इस प्रकार का इलेक्ट्रिक डोमेस्टिक इलेक्ट्रिक सर्किट होता है। ये देखिए इस प्रकार का डोमेस्टिक इलेक्ट्रिक सर्किट होता है। क्लियर है? क्लियर है। चलिए भैया अब पूछा था ओवरलोडिंग क्या होता है। ओवरलोडिंग नाम से समझ में आ रहा है, जब कैपेसिटी से ज्यादा ले लिया जाए, कैपेसिटी से ज्यादा ले लिया जाए, यानी जो कैपेसिटी है वो है कितने एम्पियर की, वो है 10 एम्पियर की, और वहां से 15 एम्पियर अगर करंट हम ड्रॉन कर रहे हैं तो क्या होगा, due to the heating effect of electric current वो गर्म हो जाएगा और जल जाएगा, वायर गर्म हो जाएगा और जल जाएगा। यानी the condition in which a high current flows through the circuit and at the same time too many appliances are switched on, then the total current drawn through the circuit may exceed its rated value. 10 ampere की कैपेसिटी है, 15 एम्पियर करंट ले लिया, यानी जरूरत से ज्यादा ले लिया, औकात से ज्यादा काम करवा दिया तो दिक्कत हो जाएगी, जल जाएगा, खराब हो जाएगा। ठीक है। शॉर्ट सर्किटिंग क्या होती है? तो जब कभी भी लाइव वायर और आपका न्यूट्रल वायर एक दूसरे के डायरेक्ट कांटेक्ट में आते हैं तो हाई करंट फ्लो होता है, जिसकी वजह से आग लगने के चांसेस होते हैं। यानी लाइव और न्यूट्रल वायर डायरेक्ट कांटेक्ट में आ जाए, live and neutral wire direct contact में आ जाए तो उस कंडीशन को कहा जाता है शॉर्ट सर्किटिंग। उस कंडीशन में बहुत ज्यादा हाई अमाउंट करंट फ्लो होता है और heating effect of electric current की वजह से, heating effect of electric current की वजह से आग लगने के चांसेस होते हैं, आग लगने के चांसेस होते हैं, आग लग जाती है। तो आपने सुना होगा अक्सर कि भैया इनकी दुकान में आग लग गई due to the short circuit, due to the short circuit. ठीक है। The burnt out fuse should be replaced by another fuse of identical rating. एक फ्यूज है जो कि जल गया है, एक फ्यूज है जो कि जल गया है, उसे सेम रेटिंग के फ्यूज से ही क्यों बदला जाता है? क्योंकि अगर हम ज्यादा रेटिंग का फ्यूज इस्तेमाल करेंगे तो करंट फ्लो हो जाएगा, हमारा जो सर्किट है वो जल जाएगा, हमारे डिवाइसेस जल जाएंगे। अगर हमने कम रेटिंग का फ्यूज इस्तेमाल किया तो क्या होगा, जो सर्किट की एफिशिएंसी है वो खत्म हो जाएगी। यानी भैया वो 10 एम्पियर तक का करंट सह सकता था, पर हमने 9 का यूज किया तो 9 में ही सर्किट को जला दिया उसने, एफिशिएंसी कम कर दी। 10 की कैपेसिटी थी, 11 का लगा दिया, अरे 11 का लगा दिया, 10 में तो सब कुछ जल गया ना, तो 11 का लगाने का क्या फायदा, कोई फायदा नहीं हुआ। ठीक है। तो a burnt out fuse should be replaced with the identical rating because it help in protecting the circuit from overloading and short circuiting. If a fuse of high rating is used, then it may not melt and cut off the supply during overloading और आपका सर्किट खराब हो जाएगा। सिमिलरली एक फ्यूज है जिसकी लोअर रेटिंग है, वो मेल्ट हो जाएगा जल्दी और जो आपका आपका जो सर्किट है उसकी एफिशिएंसी को डिक्रीज कर देगा। ठीक है, सर्किट की एफिशिएंसी को डिक्रीज कर देगा। बस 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 खत्म हो गया है, खत्म हो गया है, खत्म हो गया है।
अल्टरनेटिंग करंट डायरेक्ट करंट बताना है, और क्यों जो आपका अल्टरनेटिंग करंट है डायरेक्ट करंट के ऊपर हम उसको प्रेफर करते हैं, तो आपको मैंने बता दिया है। देखो फटाफट, अल्टरनेटिंग करंट क्या होता है, जिसका मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन जो है वो टाइम के साथ चेंज होता रहता है। डायरेक्ट करंट जिसका मैग्नीट्यूड कांस्टेंट रह सकता है या बदल सकता है, पर उसकी डायरेक्शन जो है वो हमेशा सेम रहती है, वो बदलती नहीं है। अल्टरनेटिंग करंट को हम दूर तक ट्रांसमिट कर सकते हैं without much loss of energy as compare to the direct current, और इसी वजह से एसी करंट को प्रेफर किया जाता है डायरेक्ट करंट पर over the long distance transmission. ये अब सिर्फ आपके तीन सवाल बचे हैं, तीन सवाल बचे हैं कॉम्पिटेंसी बेस्ड। देखो दिखा देता हूं, एक सवाल, दूसरा सवाल, तीसरा सवाल, एंड थैंक यू स्लाइड। दिख गया आपको? सिर्फ तीन सवाल बचे हैं, कॉम्पिटेंसी बेस्ड सवाल आपके हैं, उनको फटाफट करते हैं हम, फिर आपको हम छुट्टी देंगे, आप लोग जाइएगा, रेस्ट करिएगा। क्लियर है? क्लियर है? क्लियर है? सिर्फ तीन सवाल, सिर्फ तीन सवाल, ग्यारह बज गए हैं, पंद्रह मिनट में तीन सवाल हो जाएंगे, सिर्फ तीन सवाल। चलिए एक बार जल्दी से बता दीजिए, हाउस द जोश, हाउस द जोश, हाउस द जोश, हाउस द जोश, एक बार बता दो भैया जोश कैसा है। सिर्फ तीन सवाल बचे हैं, थोड़ा सा एक मिनट का हमको, थोड़ा सा एक मिनट का रेस्ट दे दो, हम भी पानी ले, पी लेते हैं जब तक। बताइए जोश कैसा है आपका। हाई सर, हाई सर, जोश हाई है, जोश हाई है, जोश हाई है, क्या बात है। Hi sir, hi sir, hi sir, चलो आ जाओ वापस। कॉम्पिटेंसी बेस्ड सवाल, कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन। देखो भैया कॉम्पिटेंसी बेस्ड सवाल क्या कह रहा है, आपके दिमाग को चेक करना चाहता है कि आपकी सोचने की जो क्षमता है वो कितनी है, आप किस हद तक, किस गहराई तक सोच सकते हो। कह रहा है अठारह सौ बीस में, अठारह सौ बीस में Hans Christian Oersted discover the magnetic needle is deflected by a current carrying wire and for many years he had expected to find a connection between the electricity and magnetism. बिल्कुल सही बात है। अठारह सौ बीस में, अठारह सौ बीस में हंस क्रिश्चियन ओर्स्टेड ने यह देखा कि जब करंट फ्लो होता है तो उसके पास में रखी जो मैग्नेटिक कंपास निडल है वो डिफ्लेक्ट होती है, और इसके बाद इनको कई साल लगे Electricity और मैग्नेटिज्म में रिलेशन फाइंड करने में। यह बात हमको पता है।
Before his discovery, Oersted has imagined the magnetic field to be a straight line along the direction of wire with the north pole at one end and the south pole at the other. यानी जब डिस्कवर नहीं हुआ था, जैसे कि अभी हमको पता है कि जो करंट कैरिंग वायर है उसके अराउंड जो मैग्नेटिक फील्ड होता है वो करंट की डायरेक्शन के परपेंडिकुलर होता है। करंट ऐसे तो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन परपेंडिकुलर होती है। पर इस डिस्कवरी से पहले, इस डिस्कवरी से पहले क्या हुआ था कि उनको लगता था कि जिस डायरेक्शन में करंट फ्लो रहा है मैग्नेटिक फील्ड भी उसी डायरेक्शन में होगा, ऐसे परपेंडिकुलर नहीं होगा। मैग्नेटिक फील्ड परपेंडिकुलर नहीं होगा, करंट की डायरेक्शन में ही होगा। ऊपर नॉर्थ, एक जगह साउथ, एक जगह नॉर्थ, एक जगह साउथ पोल होगा, ठीक है। और यही this was a major reason why he took so long to discover electromagnetism. The figure below shows how Oersted would have arranged his wire and magnetic needle in his early experiment. यानी ये दिखा रहा है कि जो ओर्स्टेड जी हैं उन्होंने कैसे अरेंज किया था। देखो करंट फ्लो होगा, करंट फ्लो होगा, ये यहां से करंट फ्लो होना स्टार्ट हो जाएगा जैसे ही सर्किट कंप्लीट होगा, करंट फ्लो होना स्टार्ट होगा, करंट फ्लो होना स्टार्ट होगा। देखो इन्होंने ये लिख दिया है कि जो मैग्नेट होगा वो इस प्रकार से आ जाएगा, जो मैग्नेट होगा वो इस प्रकार से आ जाएगा, जो मैग्नेट होगा वो इस प्रकार से आ जाएगा, करंट फ्लो होगा तो ऐसा होगा, ऐसा उस टाइप का उन्होंने अरेंजमेंट किया, इस टाइप का उन्होंने अरेंजमेंट किया। अब आते हैं सवाल पर। सवाल कह रहा है, पहला कह रहा है Draw a diagram to show the observation that Oersted would have expected when switching on the current in his hypothesis had been corrected. यानी अगर इसको वो सही लेके चलते, अगर इसको सही लेके चलते तो जब करंट फ्लो होता तो इसमें जो डिफ्लेक्शन है वो किस प्रकार का होता। तो देखो इसमें जो डिफ्लेक्शन है वो किस प्रकार का होता। अब देखो ये नॉर्थ एंड साउथ पोल है, ये नॉर्थ एंड साउथ पोल है, बिल्कुल सही है, दिख रहा है, बिल्कुल दिख रहा है, नॉर्थ एंड साउथ पोल दिख रहा है हमको। अब जब करंट फ्लो होता, सर्किट में करंट फ्लो होता तो यहां पर साउथ पोल आ जाता, यहां पर नॉर्थ पोल हो जाता। और ये बच्चों ये जो आपकी कंपास निडल है, ये कंपास निडल का south pole and north pole. अब क्या होता है, जो अपोजिट पोल्स होते हैं वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं, है ना। Opposite poles of a magnet attract each other, opposite poles of a magnet attract each other. तो जब ये सर्किट क्लोज होता, करंट फ्लो होता, ये साउथ पोल हो जाता, ये नॉर्थ पोल हो जाता। तो साउथ पोल किसको अट्रैक्ट करता? साउथ पोल नॉर्थ पोल को अट्रैक्ट करता, नॉर्थ पोल को अट्रैक्ट करता, और साउथ पोल क्या करता? ये वाला इसको और ये वाला इसको। यानी जो यहां पर मैग्नेटिक कंपास की जो निडल है वो कुछ इस प्रकार से अरेंज हो जाती।
मैग्नेटिक कंपास की जो निडल है वो कुछ इस प्रकार से अरेंज हो जाती, कुछ इस प्रकार से अरेंज हो जाती, जिसमें जिसमें बच्चों ऊपर क्या हो जाता, ऊपर हो जाता आपका साउथ पोल, नीचे हो जाता नॉर्थ पोल, यानी ऐसा होता, ऐसा होता, ठीक है, ऐसा होता, यानी ये क्या हो जाता, ये सीधी हो जाती, ऊपर साउथ चला जाता, नीचे नॉर्थ हो जाता, क्योंकि opposite poles of a magnet attract each other, opposite poles of a magnet attract each other. तो फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर ये होगा, इस प्रकार का सर्किट बनता अगर हम उनकी हाइपोथेसिस को सही लेके चलते तो। पहला हो गया। दूसरा कह रहा है based on the our current knowledge of the magnetic field around a wire experimentally why his experiment failed. अब हमें सही में पता है कि जो मैग्नेटिक फील्ड है वो करंट की डायरेक्शन के परपेंडिकुलर होता है, तो उसको समझते हुए, उसको समझते हुए, अपने करंट नॉलेज को समझते हुए हम बता सकते हैं कि क्यों उनका एक्सपेरिमेंट फेल हुआ। तो भैया देखो, उन्होंने मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन ये लगी ले रखी थी, north south, north south, north south ले रखी थी, बट एक्चुअली में वो होती नहीं है। मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन क्या होती, ये मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन ये होती, करंट यहां से फ्लो हो रहा है तो एंटी क्लॉकवाइज। अब मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन ये होती परपेंडिकुलर, अभी उन्होंने पैरेलल ले रखा था, अब मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन परपेंडिकुलर और उस पे, उसके ऊपर, उसके ऊपर जो निडल रखी है वो भी कैसी है, ऐसे पैरेलल होगी ना। अब निडल भी ऐसे रखा गई, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन भी ऐसे रखा गई, ऐसे रखा गई, अब दोनों ये हो गए, तो इस वजह से जो निडल है उसमें नो डिफ्लेक्शन, कोई भी डिफ्लेक्शन नहीं होगा, कोई भी डिफ्लेक्शन नहीं होगा। ये साउथ, ये साउथ, ये north, south south north south, इसमें नॉर्थ साउथ हो जाएगा, जिसकी वजह से ये क्या हो जाएगा, एक दूसरे के ऊपर हो गया, तो नो डिफ्लेक्शन, कोई डिफ्लेक्शन नहीं होगा, कोई डिफ्लेक्शन नहीं होगा। तो सेकंड वाला भी हमने सॉल्व कर लिया, सेकंड वाला भी हमने सॉल्व कर लिया। थर्ड केस, थर्ड मतलब second question, second question competency based question, बहुत सिंपल है, आप लोग पढ़िए। देखो कह रहा है दो लोग हैं मधु एंड राहुल, जिनके सर्किट यहां पर दिखाई दे रहे हैं। ये रहा मधु का सर्किट, ये रहा राहुल का सर्किट, ये सवाल आप लोग देंगे। ये रहा मधु का सर्किट, ये रहा राहुल का circuit. In which circuit will the bulb glow when the switch is close, यानी जब स्विच को क्लोज किया जाएगा, स्विच कहां दिख रहा है, ये दिख रहा है, जब स्विच को क्लोज करेंगे तो किस सर्किट में करंट फ्लो होगा, जब स्विच को क्लोज करेंगे तो किस सर्किट में करंट फ्लो होगा, बताओ। जब स्विच को क्लोज किया जाएगा तो किस सर्किट में करंट फ्लो होगा। स्विच को, स्विच को क्लोज करेंगे, स्विच को क्लोज करेंगे तो किस सर्किट में करंट फ्लो।
दोनों में ही, दोनों में ही बिल्कुल सही जवाब है, दोनों में ही बल्ब ग्लो होगा क्योंकि सर्किट क्लोज होगा, ये कंप्लीट हो जाएगा, बल्ब ग्लो होगा, सर्किट क्लोज होगा, ये कंप्लीट हो जाएगा, बल्ब ग्लो होगा। यानी दोनों ही केसेस में, in both the cases bulb will glow, in both, in both the, both the cases, cases bulb, bulb will glow. यानी दोनों ही केसेस में बल्ब ग्लो करेगा, दोनों ही केसेस में बल्ब ग्लो करेगा। अब देखो सेकंड में both Madhu and Rahul open the switch in their circuit, यानी दोनों ही के केस में जो स्विचेस हैं वो ओपन है, दोनों ही के केसेस में स्विच ओपन है और वो लोग क्या कर रहे हैं, बल्ब को चेंज कर रहे हैं। दोनों के स्विच ओपन है, सर्किट क्लोज नहीं है, दोनों के स्विच ओपन है और दोनों बल्ब को चेंज कर रहे हैं। तो किसके लिए बल्ब को चेंज करना ज्यादा डेंजरस होगा, किसके लिए बल्ब को चेंज करना ज्यादा डेंजरस होगा? राहुल के लिए, राहुल के लिए बल्ब को चेंज करना ज्यादा डेंजरस होगा। क्यों? देखो यहां पर इसका स्विच किससे है, लाइव वायर से है। यहां पर आप लोग राहुल से कह रहे हैं, पर देखिए अभी हम सॉल्व कर रहे हैं। लाइव वायर स्विच किसमें लगा है, लाइव वायर में। स्विच ओपन है मतलब कोई करंट फ्लो नहीं हो रहा है, यहां पर करंट नहीं है, कोई करंट नहीं है। लाइव वायर में करंट होता है और लाइव वायर ही डिस्कनेक्टेड है, यानी राहुल के लिए बल्ब को चेंज करना सेफ होगा। But in case of Madhu जो स्विच है वो आपका न्यूट्रल वायर में लगा है, लाइव वायर में अभी भी करंट है कुछ ना कुछ, लाइव वायर में कुछ ना कुछ करंट है, कुछ ना कुछ करंट है, और इसके रहते अगर वो बल्ब चेंज करेगा तो मधु के लिए बल्ब चेंज करना क्या हो जाएगा, डेंजरस। समझ में आया? मधु के लिए डेंजरस हो जाएगा क्योंकि लाइव वायर अभी भी कनेक्टेड है, तो मधु के लिए बल्ब चेंज करना डेंजरस हो जाएगा, पर राहुल के लिए बल्ब चेंज करना डेंजरस नहीं होगा क्योंकि यहां पर लाइव वायर में स्विच लगा हुआ है। क्लियर है? समझ में आ गया होगा, समझ में आ गया होगा। चलो लास्ट सवाल है, लास्ट सवाल है आज के मैराथन का, आज के मैराथन का कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन। और मैं कहूं कि pw की तरफ से इस बार आप सभी लोग जो भी class 10th में हैं उनके लिए, उनके लिए फिजिक्स का लास्ट क्वेश्चन है। इसके बाद आप लोग डायरेक्ट जाएंगे एग्जाम हॉल में, जहां पर आप लोग बैठेंगे और एग्जाम देंगे। तो लास्ट क्वेश्चन है, क्या कह रहा है? हां दिख रहा है भैया। In the circuit below, in case of an overload, will the fuse protect the electric oven from damage? Justify your answer. First case में हमको बताना है, फर्स्ट केस में बताना है कि अगर सर्किट में ओवरलोड होता है, भैया कॉम्पिटेंसी बेस्ड यही पूछा है, कोई टफ नहीं है, हमने नहीं बताया है, जो सीबीएसई ने पेपर रिलीज किए हैं उसमें यही कॉम्पिटेंसी बेस्ड सवाल है।
देखो फ्यूज वायर न्यूट्रल में लगाया है, लाइव वायर ये है, जब सर्किट कंप्लीट होगा तो क्या ये फ्यूज वायर इस ओवन को बचाएगा in case of overloading? No. In case of overloading जो फ्यूज है इस ओवन को नहीं बचाएगा, क्योंकि जैसे ही स्विच कंप्लीट होगा, क्लोज होगा, करंट फ्लो होना स्टार्ट हो जाएगा, करंट फ्लो होगा, फ्लो होगा, फ्लो होगा, फ्लो होगा, और ओवन में ओवरलोडिंग के कारण इसको क्या करेगा, बर्न कर देगा। और फिर बाद में फ्यूज में भैया करंट आ रहा है तो लास्ट में आ रहा है, इधर से इसको जलाने के बाद आ रहा है, तो बाहर जुड़ा हुआ है, ये तो बाहर जुड़ा हुआ है, फ्यूज बाहर जुड़ा हुआ है, यानी लाइव वायर से करंट गया, उसने ओवन को बर्न कर दिया और बाद में फ्यूज में करंट आ रहा है, तो this fuse जो है वो प्रोटेक्ट नहीं कर पाएगा इस ओवन को, है ना। तो आंसर हो जाएगा नो, फ्यूज विल, हम लिख देंगे fuse will not protect, fuse will not protect the oven from burning. जो फ्यूज है वो सर्किट को बर्न होने से नहीं बचा पाएगा। बी वाला, if the above oven has a rating of 13 ampere, what should be the minimum rating of the fuse? यानी इस ओवन की जो रेटिंग है 13 एम्पियर है, तो हमने यहां पर जो फ्यूज लगाया है, या हम फ्यूज यहां पर, फ्यूज तो यहां पर लगेगा ना लाइव में, फ्यूज लाइव में लगेगा, तो उसकी जो मिनिमम रेटिंग है वो कितनी होनी चाहिए? तो मिनिमम जो रेटिंग है बच्चों वो कितनी होनी चाहिए? वो होनी चाहिए आपका 13 एम्पियर से स्लाइटली ज्यादा, क्योंकि 13 का तो इसका रेटिंग है, 13 का तो इसका रेटिंग है, 13.1 यहां पर हो गया, 13.1 यहां पर हो गया, गड़बड़ हो जाएगा, है ना। If the oven has a rating 13 ampere, what should be the minimum rating of the fuse? Minimum rating क्या होनी चाहिए? बिल्कुल सही जवाब है, बिल्कुल सही जवाब है, बिल्कुल 14 एम्पियर या 15 एम्पियर, थोड़ा सा स्लाइटली ज्यादा ले लेंगे हम, ठीक है। तो ये हो जाएगा आंसर। और इसी के साथ, इसी के साथ हमारा जो ये मैराथन सेशन है, दी एंड। सवा ग्यारह बोला था, सवा ग्यारह बोला था, सवा ग्यारह बजे, सवा ग्यारह बजे आपकी क्लास खत्म हो गई है, सवा ग्यारह बजे आपकी क्लास खत्म हो गई है। सारे चैप्टर्स हम लोगों ने कवर कर लिए हैं, सारे ही चैप्टर्स कवर कर लिए हैं, कुछ भी नहीं बचा है, कुछ भी नहीं बचा है, जैसा कि आप लोगों से स्टार्टिंग में प्रॉमिस किया था। और आपने देखा जिस एनर्जी के साथ हमने स्टार्ट किया था उसी एनर्जी के साथ हम यहां पर एंडिंग कर रहे हैं, ठीक है। कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन कर लिए हमने, pyqs कर लिए हैं, हमने न्यूमेरिकल्स कर लिए हैं, हमने न्यूमेरिकल्स कर लिए हैं, हमने थ्योरी कंप्लीट कर लिया है, थ्योरी कंप्लीट कर लिया है, थ्योरी का रिवीजन कर लिया है, सब कुछ रिवाइज कर लिया है हम लोगों ने, कुछ भी नहीं बचा है और इतना सफिशिएंट है। इस चीज को अगर आप लेके जाते हो एग्जाम हॉल में तो इतनी बात तो पक्की है कि आप सारे सवालों के जवाब दे दोगे। बस थोड़ा सा सोचना है, हल्का सा सोचना है, हल्का सा सोचना है और आशीर्वाद लेना ना भूलना, आशीर्वाद लेना ना भूलना, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, सबसे इंपॉर्टेंट है अपने बड़ों का आशीर्वाद लेना ना भूलना, ठीक है। बाकी हमारा प्यार तो आप लोगों के साथ हमेशा है, पूरी pw फैमिली का प्यार आप लोगों के साथ है, तो हम लोग भी बने रहेंगे आप लोगों के साथ। Love you all, love you बच्चों, लव यू बच्चों, लव यू बच्चों, आप सभी को ढेर सारा प्यार, ढेर सारा प्यार, ढेर सारा प्यार। तो ये थी आपकी मैराथन सेशन, कैसा रहा, कैसा रहा, कैसा रहा, मजा आया, मजा आया आप लोगों को, सब कुछ सीखा, सब कुछ सीखा। लीजिए सर आ गए हैं,
बस सर क्या कहें, गला भारी है, <laughs> गला, गला भारी, गला भारी है, इमोशनली नहीं, <laughs> पढ़ा पढ़ा के तुमको चिल्ला चिल्ला के तुम पे गला भारी है, लेकिन हाँ प्यार है, लवजू सभी को, लवजू टू, रोना वोना नहीं, क्योंकि कल और परसों भी तुमने मेहनत करनी है, ठीक है ना। और चार तारीख को तो सर हम फिर मिलेंगे जब हम पेपर को डिस्कस करेंगे, पेपर डिस्कस करने भी आएंगे यार, फिर रोएंगे मिलके, ठीक है ना।
पेपर को डिस्कस करेंगे।
अभी नहीं, अभी, अभी आंसू बहाने का टाइम नहीं है, ठीक है ना। मजा आ गया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो यार इतना सारा प्यार देने के लिए, हमें बारह घंटे झेलने के लिए हमारी आवाजों को, है ना, वो बहुत बहुत भाई आप लोगों का धन्यवाद। फिर मिलेंगे हम लोग, है ना। और सर जी डिनर आपका जरा बाहर रेडी हो रखा है एकदम, है ना, तो चलते हैं फिर डिनर विनर करते हैं, ठीक है। और आप लोग भी कुछ खा पी लीजिए और आराम से सो जाइएगा, ठीक है। रिवीजन करना है, कुछ भी नया नहीं पढ़ना, बस इस बात का ध्यान रखना, ठीक है ना भाई। कुछ भी नया नहीं, जो पुराना है उसको संजो के रखो, जो परा-, पुराना पढ़ा है उसको समेट के रखो, उतना ही काफी होगा आपको पूरे नंबर दिलवाने में फिजिक्स के अंदर, ठीक है ना। बस okay, love you all and all the very best for your exam.
All the very best, all the very best सभी को, ऑल द वेरी बेस्ट। तो मिलते हैं अब एग्जाम वाले दिन, अच्छे से एग्जाम देना है, अच्छे से एग्जाम देना है, ठीक है। तो चलिए, ढेर सारा प्यार आप सभी को, ढेर सारा प्यार, ढेर सारा प्यार आप सभी लोगों के लिए, ढेर सारा प्यार हमारी तरफ से। तो ये प्यार लेके जाइए आप लोग, मिलेंगे अब आप लोगों से बहुत जल्द, ठीक है। Tata, bye bye, thank you, thank you, thank you, thank you very much, thank you very much.